तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे CEO हमारा यी की हेल्थ के लिए कंसर्न होता है और इस एपिसोड में हम आगे की स्टोरी देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। CEO बोलता है कि ये एक बहुत अच्छी खबर है कि अब तुम ठीक होने वाले हो। आ, मुझे तो ये बोलता है मुझे नहीं पता कि तुम क्या कह रहे हो। तो ग्रेट ग्रैंडपा कहते हैं कि अभी बहुत ज़्यादा रात हो गई है तो हमें रेस्ट करना चाहिए और ओके बोलते हैं। और यहाँ से ये लोग एक दूसरे को गुड नाइट बोल के फ़ोन रख देते हैं। और तभी CEO बताता है कि अब हमें और चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और ये बहुत ही खुशी की बात है। ऐसा कह के वो यी को अपने गले लगा लेता है और साथ में कहता है कि अब हम हमेशा साथ में रह सकते हैं और हम अपना लाइफ एंजॉय कर सकते हैं और अपने सारे मोमेंट्स को एंजॉय कर सकते हैं। यी को समझ में नहीं आता तो यी बोलता है अरे रुको क्या बात है, मुझे बताओ तुम किस बारे में बात कर रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो CEO बोलता है अरे मैंने तुम्हें बताया नहीं, जो मैंने तुम्हें एक ताबीज़ दिया था शादी का। तो वो तो ये बोलता है व्हाट. तो ये अपना ताबीज़ दिखाता है और बोलता है कि इस तलिस्मा की बात कर रहे हो तुम? हाँ। तो CEO बताता है कि ये जो तलिस्मा है ये एक मैरिज एमुलेट है करके। और तभी CEO बोलता है हाँ ये एक तलिस्मा भी है करके। तो ये बोलता है कि तो इसे जो मैं इतने समय से पहन रहा था तो मैं तुम्हारा लक बोरो कर रहा था क्या तुमसे? तो तो इसे हम क्यों ना ऐसा कहें कि ये लक बोरो करने वाला एम्यूलेट है करके, और तो इसे शादी वाला एम्यूलेट बुलाने की क्या ज़रूरत है। तो ये बता बोलता है कि लेकिन मैं ऐसा नहीं सोच रहा था। और CEO बोलता है लेकिन मैं समझा नहीं तुम क्या कहना चाहते हो। तो CEO बताता है कि ग्रेट ग्रैंडफादर ने कहा था कि ये जो तावीज़ है ये तभी वर्क करेगा जब दो लोग बहुत ही स्ट्रांगली एक दूसरे के साथ होंगे करके। अब क्या होता है ये अभी भी उस तावीज़ को देख रहा होता है और अपनी मुट्ठी में उसको भींच लेता है, बंद कर लेता है और बोलता है मैं इन सब चीज़ों पे भरोसा नहीं करता हूँ करके। तो CEO बोलता है कि चाहे ये ताबीज़ मैरिज के लिए काम करे या ना करे, मैं बस तुम्हें पसंद करता हूँ करके, मेरा अफेक्शन जो तुम्हारे लिए है उसका कुछ भी लेना इस ताबीज़ से नहीं है करके, और मैं तुम्हें हमेशा पसंद करता रहूँगा करके। ये भी बोलता है कि ऐसा ही सेम here करके। और तभी CEO बताता है कि मैं तुम्हें इसलिए पसंद कर मैं भी तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, लेकिन इस चीज़ का कुछ भी लेना देना इस ताबीज़ से नहीं है। अब क्या होता है दोनों ना ब्लश करने लगते हैं।
तो ये बोलता है कि लेकिन तुमने मुझे एक्सप्लेन नहीं किया कि आ, आ, मुझे तुम्हारा लक क्यों चाहिए करके। क्या तुम्हें लगता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा अनलकी दिखता था पहले? आ, और मुझे पता है कि आ, ये थोड़ा हार्ड है लेकिन फिर भी मैं जानना चाहता हूँ। तो लेकिन जब मैं तुमसे मिला उसके बाद से मेरा लक बदल गया करके, मेरा कैरियर एडवांस हो गया, मेरा लाइफ हैप्पी हो गया और ऐसा लगता है कि अब लाइफ में किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है करके। तो क्या यदि ये एमुलेट इतना इफ़ेक्टिव है तो ये क्या हमेशा ही इतना इफ़ेक्टिव रहेगा क्या? तो CEO बताता है कि बहुत समय पहले की बात नहीं है, तुम जब कोलैप्स कर गए थे, मतलब बेहोश हो गए थे, तुम्हें याद है? तो ये बोलता है ऑफ कोर्स मुझे याद है, मुझे ऐसा लगा था कि मुझे कोई बहुत लंबी बीमारी है और अच्छा है कि अब मैं उस चीज़ से ठीक हो गया हूँ करके। तो ये बताता है कि मैं उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा बुरे मूड में रहता था और मुझे बहुत अजीब फील होता था और मुझे ऐसा लगता था कि मैं अपने आपे में नहीं हूँ, ये बहुत वियर्ड था करके। तो सी ये बोलता है कि जो मैं कहने जा रहा हूँ वो थोड़ा सा अलग सा है, आ, क्या तुम सुनना चाहोगे? तो ये बोलता है हाँ। तो CEO बताना चा, चालू करता है कि ये थोड़ा सा हार्ड है बिलीव करने के लिए, पर तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ग्रेट ग्रैंडफादर ने कहा है कि अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और अब सब ठीक हो जाएगा। तो ये बोलता है ठीक है चलो बताओ भी, और वैसे भी हमने इतनी सारी अजीब चीज़ें देखी हैं और इससे भी ज़्यादा मैजिकल चीज़ क्या होगी जो कि रूरू के ड्रीम्स हैं। मतलब कोई किसी के ड्रीम्स में जा सकता है क्या, लेकिन हम लोग फिर भी रूरू के ड्रीम्स में जाते हैं। तो सी ये बताता है कि तुम जो हो मरने वाले थे और तुम्हें तो तुम्हें अब तक मर जाना चाहिए था। तो ये ये बात सुनता है कि उसे मर जाना चाहिए था तो उसे बहुत शॉक्ड लगता है। तो CEO आगे बताता है कि ऐसा लगता है कि तुमने तुम्हारा जो उस टाइम का पीरियड था वो किसी रीज़न की वजह से एस्केप कर दिया है, लेकिन अभी भी तुम्हारा अभी जो इतना अच्छा फ्यूचर चल रहा है वो अभी भी एकदम से श्योर नहीं है कि वो हमेशा चलता रहेगा और इसी वजह से तुम हमेशा बीमार पड़ जाते थे। और दादाजी ने ये भी कहा कि यदि ऐसा कंटिन्यू होता रहेगा और तो तुमको बहुत सफ़र करना पड़ेगा और तुम बैड लक और डिज़ास्टर भी तुम्हारे पे आएगा। और, और लेकिन धीरे धीरे तुम्हारा ये जो सब कुछ सही होना चालू हो जाएगा। और तो ये अपने मन में सोचता है कि मैं मर, मैं मरने वाला था, यानी कि तो CEO बताता है कि जो मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर हैं वो किसी का फेट बदल नहीं सकते। तो हम लोगों ने क्या किया, टेम्पररी तुम्हें मेरे साथ में इस मैरिज एमुलेट के द्वारा बांध दिया और अब मैं अपना लक तुम्हारे साथ शेयर करता हूँ और हम थोड़ा सा समय भी हमें मिल गया कि हम इस चीज़ का सॉल्यूशन निकाल लेंगे और दादाजी जो है किसी ना किसी सॉल्यूशन के साथ ज़रूर आएंगे। तो ये बोलता है लेकिन मुझे विश्वास नहीं हो सकता। तो जो लास्ट टाइम मेरे साथ कुछ हो, हो गया था वो इसलिए हुआ था क्योंकि मैंने ये एमुलेट को निकाल दिया था। यदि आप लोगों को याद हो तो स्विमिंग सेशन में ये डूब गया था, ये उस टाइम की बात कर रहा है। तो यही बोलता है कि अच्छा तभी तुम मुझे कहते थे कि इसको हमेशा अपने पास रखो, कभी भी अपने पास से दूर नहीं रखना, क्योंकि और अब मैं इसे हमेशा अपने पॉकेट में रखता था और जब मैं आ, काम करता था तब भी मैं इसे अपने पॉकेट में रखता था। भगवान का शुक्र है कि मेरे पास है, यदि ये नहीं होता तो शायद मैं अब तक मर जाता। तो CEO बोलता है कि ज़्यादा दुखी होने की ज़रूरत नहीं है, उम्मीदें अभी भी बाकी है। और दादा ने कहा है कि तुम्हारा जो बैड लक है वो अब गायब हो रहा है, ऐसा कह के वो ये को अपने कंधे पे से रख के वो रख देता है। तो ये ये जान के बोलता है कि सच में ऐसा होगा क्या? तो CEO बोलता है हाँ, एज लॉन्ग एज तुम हार्ड वर्क करोगे और पीपल का लव एंड सपोर्ट गेन करोगे तुम्हारा लक जो है बहुत लकियर हो जाएगा और तुम अपनी ही लाइफ के मास्टर भी बन जाओगे करके। तो यही बोलता है सच्ची तो मैं बहुत ही वर्क हार्ड करूँगा और तुम्हारे लिए भी मैं वर्क करूँगा, रूरू के लिए वर्क करूँगा, बिग हेड के लिए वर्क करूँगा और अपने लिए भी वर्क करूँगा करके। तो CEO बोलता है ठीक है ठीक है तुम करो। अब क्या होता है दूसरी तरफ दिखाते हैं कि असिस्टेंट बोल रहा होता है बॉस क्या आपने आज की न्यूज़ को देखा? और जो, जो, जो इम्प्रेशन है स्टोर का आज पूरा के पूरा बुक हो गया है और अपॉइंटमेंट भी उसका हो गया है और पिछले तीन दिनों से आ, कुछ भी पॉपुलर नहीं है सिवाय हमारे न्यू प्रोडक्ट के। ये कितना अमेजिंग है। CEO का असिस्टेंट बहुत ही खुश हो रहा होता है और CEO सिर्फ हल्के से बोलता है ओह करके। और तभी मैनेजर बोलता है कि हमारा जो प्रोमो वीडियो है मिस्टर यी के साथ बहुत ही परफेक्ट था और टेक्निकल भी था और क्या कहते हैं उन्होंने जो रोल था वो भी उन्होंने ही प्ले किया था और उनका एंडोर्समेंट जो है वो सब बहुत परफेक्ट था और इससे ज़्यादा हम कुछ मांग भी नहीं सकते और इससे ज़्यादा अच्छा यी ने कोई शॉट दिया भी नहीं था।
और जो हमारा प्रमोशनल था वो बहुत ही इफ़ेक्टिव था और हमें ना ये को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाने के बारे में सोचना चाहिए करके। और तो CEO बहुत ही खुश हो जाता तो CEO बहुत खुश होता है और बोलता है कि हाँ ये ये बहुत ही अमेजिंग है करके। और तभी मैनेजर कहता है कि ठीक है तो हमें रिज़र्वेशन कर लेना चाहिए और हमें डेट्स वगैरह भी फ़िक्स करने, कर लेनी चाहिए और ये सब जो है फिर सही हो जाएगा। और हमें जो है हमारे इंक्रीज़ करने पड़ेंगे डिवाइसेस के, जिससे हम उन्हें अगली बार लॉन्च कर सके करके। तो CEO बोलता है नहीं, और बोलता है कि हमें थोड़े लिमिटेड नंबर ही रिलीज़ करने चाहिए। तो असिस्टेंट को समझ में नहीं आता है और फिर तभी वो बताता है, CEO बताता है और कि अभी हम फोर फ्रंट में हैं टेक इंडस्ट्री में और इनोवेशन में, और हमारे अभी बहुत सारे कंप्यूटर्स कंप्यूटर्स नहीं हैं थोड़े समय के लिए। और तो ये हमारे लिए एक चांस है हमारे ब्रांड के लिए कि हम एक हाई एंड इमेज डेवलप करें और हमें एक अच्छा फाउंडेशन और फ्यूचर स्टेटस भी चाहिए हमारी इंडस्ट्री के लिए। सो हम क्या है इन लोगों की जो मार्केट की भूख है उसको अभी हम यूटिलाइज़ कर देंगे। तभी क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो इनका भाई है वो बोल रहा होता है कि कौन चूहा था, किसने ये जो है ट्रैप को सेटअप किया, और यदि मुझे ऑफिस से निकाल दिया गया वहाँ तो मेरा क्या होगा, मुझे दूसरा चांस नहीं मिलेगा और हमारे फैमिली के दूसरे लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे और डैड जो है मुझे कभी एक्सप्लेन नहीं करने देंगे। अब इनकी बड़ी बहन बोलती है हाँ तुम सही कह रहे हो, और तो लेकिन कैसे वो तुम्हें इतने सारे लोगों के सामने जाने के लिए कह सकते हैं, और अब तो तुम्हें कोई भी सपोर्ट नहीं कर सकता है और तुम जो हो उनके बेटे हो और ये फैमिली मैटर है और वो इतने भी रूथलेस नहीं होंगे, मतलब कड़क दिल के नहीं होंगे कि तुम्हें सब एग्जीक्यूटिव्स के सामने कंपनी से निकाल दे। तो इनकी माँ बोलती है कि वो लोग जो है सब कंपनी के बारे में बुरा बोल रहे हैं और जो जो तुम्हारे फादर हैं वो उनको कई लोगों के सामने ना अपोलॉजी करना पड़ा और वो बहुत ही ज़्यादा प्रेशर के अंडर है और वो बहुत ही हमेशा प्राउड आदमी रहे हैं, उन्होंने कभी भी किसी के सामने अपोलॉजी नहीं करी, अपना सिर नहीं झुकाया और तो वो क्या है अपना एंगर जो है तुम पे निकाल रहे हैं। तो अभी तुम थोड़ा शांत हो जाओ और तुम्हें इतना डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे डैड जो है बूढ़े हो गए और वो वीक भी होते जा रहे हैं और तुम्हें सिर्फ बैठ के इंतज़ार करने की ज़रूरत है और तुम अभी यंग हो यंग हो तुम्हें सहन शक्ति का उपयोग करना आना चाहिए और जाके अब आराम करो, एज़ योर मदर मैं तुम्हें ज़्यादा वेट नहीं कराऊंगी करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारे दादाजी बोल रहे हैं तुम क्या कह रहे हो कि तुम्हें अपॉइंटमेंट नहीं मिला और जो लंच है वो अभी दस बजे चालू हो जाएगा करके, और अभी तीस तीस सेकंड बचे हैं। और तभी उनका असिस्टेंट बताता है कि जितने भी यूनिट थे और इस सारे मॉर्निंग के उन्हें सबको बेच दिया गया है और तो हमें आज रात को फिर से ट्राई करना पड़ेगा। हमारा जो प्रोडक्ट है हिट होगा मार्केट में और क्या कहते हैं आपको एक भी प्रोडक्ट मिलेगा नहीं, चाहे तुम कितना भी पैसा खर्च कर लो। ये जो धमकी होती है मिस्टर ही जो है मिस्टर फैंग को दे के जाते हैं। तो मिस्टर फैंग यानी हमारे दादाजी भी सोच रहे होते हैं कि उस बुढ़े की कही भी बात लगता है सही है। उसने पहले मेरे ग्रेट ग्रैंड ग्रेट ग्रैंडसन यानी जिन याओ को मेरे से चुरा लिया और उसके बाद उसने अप, उसका जो टैलेंट है बिज़नेस में उसको यूज़ करा और इतना अच्छा प्रोडक्ट बनाया। और ही फैमिली जो है सच में बहुत ही ज़्यादा टेरेबल फैमिली है और मुझे किसी भी हालत में ये चाहिए। तुम अभी बाज़ार जाओ और जाके मेरे लिए एक लेके आओ, यानी हमारे दादाजी को भी वो थ्री डी वाले चश्मे चाहिए। और तभी दादाजी बोलते हैं एक और एक चीज़ जो मैंने तुम्हें असाइनमेंट दिया था वो कैसा जा रहा है करके। तो असिस्टेंट बताता है कि मुझे डर है कि मैडम फैंग ना उस एक्सीडेंट में इन्वॉल्व इन्वॉल्व थी, मतलब सबको शक हो गया है कि इनकी जो सेकंड वाइफ थी वो जिनियाओ के फादर के एक्सीडेंट में उसका ही कुछ हाथ था करके। तो दादाजी बोलते हैं ठीक है मुझे अब आगे कुछ नहीं सुनना और तुम एविडेंस को हाथ में पकड़ के रखो, मैं इससे बाद में डील करूँगा करके। अब जो होता है दादाजी जो है अपने ऑफिस में काम वाम ख़त्म करके वापस हॉस्पिटल की तरफ आते हैं और तभी डॉक्टर जो है बोलता है कि तुम इतने काम जो कर रहे हो, क्या ये काम तुम्हारी हेल्थ से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और तुम जानते हो कि तुम कि क्या कर रहे हो और तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारा रिस्क रिस्क जो है वो बढ़ जाएगा। हाँ, और तभी दादाजी बोलते तभी तो मैं जल्दी करना चाहता हूँ, जो कुछ मुझे करना है मैं उसे जल्दी ख़त्म करके जाना चाहता हूँ, मुझे नहीं पता मेरे पास कितना टाइम बचा है। तो जो डॉक्टर है वो और मैनेजर को समझाते हैं कि लियो क्या तुम मिस्टर फैंग की फैमिली को इन्फॉर्म करोगे और वो अभी ठीक नहीं है और वो इमोशनली भी अनस्टेबल है और वो बिल्कुल कोऑपरेट नहीं करना चाहते हैं ट्रीटमेंट के साथ। और मुझे डर है कि यदि इस इसी तरीके से चलता रहा तो वो शायद जल्दी ही ये दुनिया छोड़ के चले जाएंगे।
तब क्या होता है, दादाजी का असिस्टेंट ना आ, हमारे जिनियाओ को फ़ोन फ़ोन लगाता है और बोलता है मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। तो जिनियाओ फ़ोन उठाता है और, और तभी ये पूछता है कि क्या हुआ, और तुम ठीक नहीं लग रहे हो करके। तो CEO बताता है कि मिस्टर ल्यू ने अभी कॉल किया था और बताया ग्रैंडफादर जो बहुत सीरियसली इन है और वो अपने ट्रीटमेंट के साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि मैं उनको किसी तरह मनाऊं कि वो ट्रीटमेंट पे के लिए हाँ करें। तो ये बोलता है कि तो बहुत सीरियस बात है, हमें जाना चाहिए। और तो जिन याओ बोलता है कि लेकिन मुझे वरी हो रही है कि हो सकता है वो कोई एक्सक्यूज़ दे रहे हो मुझे वहाँ पर देखने का, और अभी तो कुछ पहले दिन कुछ दिन पहले वो बहुत ही स्टेबल थे और उन्हें हमेशा कोई ना कोई रीज़न चाहिए मुझसे मिलने का। लास्ट टाइम उन्होंने मुझे फ़ैन ग्रुप में वापस आने के लिए कहा और मैंने रिफ्यूज़ कर दिया। और तभी CEO बोलते हैं कि ये जो टाइम है वैसे भी प्रोडक्ट को लॉन्च करने का टाइम चल रहा है, और यदि तभी बोलता है कि यदि ये एक्सक्यूज़ भी है तो भी हमें उन्हें जाके देखना चाहिए, आफ्टर ऑल वो तुम्हारे ग्रैंडफादर है और यदि कुछ गलत हो गया तो फिर बाद में हम रिग्रेट करेंगे। तो CEO बोलता है ठीक है। तो ये बोलता है ठीक है मैं तुम्हारे साथ चलूँगा और रूरू को भी लेके चलेंगे, उसने काफ़ी दिनों से देखा नहीं है। अब ऐसा कह के सीन बदलता है और तभी मैनेजर बोलता है दादा को कि सर आपको जो है ये सब करने का रेस्ट लेना चाहिए। और दादाजी बोलते हैं कि हमारे पास ज़्यादा समय बचा नहीं है, हम लोग तो ट्रैफिक में फंस जाएंगे करके। और तो उनका मैनेजर बोलता है कि सिर्फ दस मिनट और हम लेट नहीं होंगे। और तभी देखते हैं कि दरवाजे पर नॉक होता है और देखते हैं कि यी और जिनयाओ और रूरू सब लोग साथ में आए हैं और बोलते हैं हम आपको देखने आए हैं ग्रैंडफादर। और रूरू बोलता है ग्रैंडफादर। और ग्रैंडफादर जो होते हैं रूरू को देखकर और जिनयाओ को देखकर एकदम चौंक जाते हैं और बोलते हैं हाँ, और बोलते हैं अच्छा ठीक है तुम लोग घर आओ और यहाँ पर बैठो, बहुत क्या कहते हैं चेयर्स लेके आओ, सब लोग बैठो। दादाजी वापस बिस्तर पे लेट जाते हैं और ये सी और रूरू जो है वो कुर्सी पे बैठे रहते हैं। और तभी दादाजी पूछते हैं क्या प्रॉब्लम है, और तभी रूरू उनको बोलते हैं रूरू क्या तुम मुझे पहचाने नहीं? तो ये बोलते हैं नहीं नहीं आपको रूरू ने पहचाना है। और वो बोलता है रूरू अपने दादाजी से बात करो, से हेलो करो, तो रूरू नहीं बोल देता है। और ये बोलता है कि रूरू इस तरह रूड नहीं होते हैं, हम तुम्हारे ग्रेट ग्रैंडपा को यहाँ देखने आए हैं और तुम्हें उनसे हाई ज़रूर करना चाहिए जिससे उनको रिकवरी जो है स्पीडी हो करके। रूरू फिर भी अपनी मुंडी हिलाता है और दादाजी बोलते हैं ठीक है ठीक है भूल जाओ, तुम इसको ज़्यादा प्रेशर मत करो। तभी सब लोग रूरू को देखते हैं और रूरू फिर अपना मन बनाता है और दादाजी की तरफ देखता है और देखता क्या है कि दादाजी फिर से कुछ धागों से बंधे हुए हैं और बोल रहे हैं इधर आओ रूरू, मुझे अपने आप को पकड़ने दो करके, मैं देखना चाहता हूँ कि तुम कितने स्ट्रांग हो गए हो, कितने बड़े हो गए हो। अब रूरू को सारे जो हाथ हैं उनके ऐसा लगता है कि सब अभी भी थ्रेड से भरे हुए हैं, उसको थोड़ा सा डर भी लगता है। फिर भी वो जो है दादाजी की गोदी में जाता है और दादाजी बोलते हैं कि मुझे पता था कि तुम पहले से भी ज़्यादा स्ट्रांग हो गए हो, गुड गुड करके बोलते हैं और रूरू को अपने गले लगा लेते हैं। अब रूरू जो होता है फिर से कुछ ढूँढने लगता है। आप लोगों को याद होगा कि पिछले कई चैप्टर्स में रूरू ने दादाजी के जो धागे थे वो खोले थे और उन्हें उनके कैंसर को ठीक किया था। और तभी CEO बोलता है कि लगता है ये लोग गेम खेल रहे हैं। और तभी दादाजी बोलते हैं अरे ये बच्चा बिल्कुल नहीं बदला है क्या, अभी भी वैसे ही गेम्स खेलना पसंद कर, करता है करके। तो रूरू बहुत कोशिश करता है लेकिन उसे धागे का एज नहीं मिलता। वो बोलता है रूरू को धागा नहीं मिल रहा है। और तभी वो दादाजी से बोलता है कि दादाजी आप फिर से मैं आपको क्लीन नहीं कर सकता हूँ करके। और दादाजी को समझ नहीं पाते कि क्या बोल रहा है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारे CEO के ग्रेट ग्रैंडफादर जो हैं अपने घर में बैठे हैं और बोल रहे हैं कि जो स्टार्स हैं आसमान को देख के उनका जो अलाइनमेंट है वो बदल गया है और वहाँ पर एक चांस था जब मेरे बेटे को उस चांस को यूज़ कर लेना चाहिए था, लेकिन उसने ये चांस मिस कर दिया है करके।
अब क्या होता है कि CEO और ये यहाँ पर बैठे होते हैं और CEO जो है ग्रैंडफादर को बोलता है कि आपको डॉक्टर के साथ कोऑपरेट करना चाहिए, आपकी हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको आपकी हेल्थ के साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए। तो ये बोलता है हाँ जिनिया जो है वो सही बोल रहा है, हम लोग आपके बारे में वरीड है। तो दादाजी बोलते हैं मैं समझ रहा हूँ तुम लोग क्या कह रहे हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि मैं इस बार लकी नहीं हूँ करके, और मैं अपना और भी ज़्यादा टाइम जो है हॉस्पिटल में वे, वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ। मेरे, मैंने बहुत सारी चीज़ों के साथ डील कर लिया, अब मेरी कोई इच्छा नहीं है करके। तो दादाजी बोलते हैं कि तुम्हें ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और क्या कहते हैं करके। तभी CEO बोलता है ठीक है मैं आपको हॉस्पिटल में एवरीडे आऊँगा मिलने के लिए। और, और तभी दादाजी बोलते हैं कि लेकिन मुझे यहाँ सारा दिन पड़े रहने पे ऐसा लगता है कि मेरे लाइफ का जो है टाइम वेस्ट हो रहा है करके, और ऐसा तब से फील हो रहा है जब से मैं डिप्रेस हो गया हूँ, तो मुझे यहाँ से बाहर ले जाने की कोशिश मत करो। रूरू और CEO ये ये सब सुनते हैं। और दादाजी बोलते हैं कि ठीक है यहाँ आने के लिए धन्यवाद आज के लिए, और मैं यहाँ पर अपने जो मैंने आज तक किया है उसके बारे में बैठ के सोच रहा हूँ और ये सही है कि मैं बहुत ही सेल्फ सेंटर्ड टाइप का आदमी हूँ और मैं इतने सालों से सेल्फ सेंटर्ड आदमी ही रहा हूँ और मैं हमेशा रियलिटी को एस्केप करने में लगा रहा और मैंने हमेशा अपने बारे में सोचा और मैंने हमेशा तुम्हारे फीलिंग्स को इग्नोर किया है करके, I am sorry करके वो CEO को बोलता है। CEO बोलता है कि ग्रैंडपा आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हो करके। अब सब लोग चले जाते हैं तो जो ग्रैंडफादर है वो अपने हाथ में कुछ लेके देख रहे होते हैं और उन्हें आवाज़ सुनाई देती है डैड डैड करके।
तभी उनकी छोटी बेटी आती है और देखती है। तो जो उनके फादर है, यानी हमारे ग्रैंड पा जो हैं, वो बोलते हैं, यू यान, तुम यहाँ क्या कर रही हो? डैड हमें कुछ बात करनी है करके। तो यूआन जो है, मतलब ये हमारी छोटी आंटी जो है, वो बताती है कि क्या क्या प्लान किया हुआ है उन लोगों ने। और तभी दादाजी बोलते हैं, ठीक है, तुम जा सकती हो। और तभी छोटी बेटी बोलती है, ठीक है, आप अपना ख्याल रखना। और तभी दादाजी को रियलाइज़ होता है कि इतने साल तक वो गलत थे और वो सोचते हैं कि आ, मुझे कभी भी उस औरत ने जाने नहीं दिया, क्या वो बहुत ही इम्पेशेंट है क्या, मतलब अपनी सेकंड वाइफ के बारे में ये सोच रहे हैं। और बोलते हैं कि मुझे लगता है आ, कि आ, वो मुझे नहीं छोड़ेगी जब तक मैं मर नहीं जाता करके, आ, आ, और मैं शांति से मर भी नहीं सकता और वो मेरे मरने का बिल्कुल इंतज़ार नहीं कर सकती। और बोलते हैं अरे माय गॉड, मेरे होल लाइफ में मैं कितना बड़ा फेलियर था, इन दी एंड मेरे साथ कोई भी नहीं रहा, सब लोग मुझे छोड़ के चले गए, मैं अपने लवर को भी प्रोटेक्ट नहीं कर सक सका और ना ही मैं अपने खुद के बच्चों को प्रोटेक्ट कर सका, आ, आ, और मैंने अपने फेवरेट ग्रैंडसन को भी पनिश किया, यानी कि इसने CEO को पनिश किया करके। और जबकि मेरे अदर सन्स जो थे और मेरे डॉटर थे वो इधर उधर फूल हो रहे थे करके। और मैंने जो कुछ अपना पास्ट अपने लाइफ में गुजारा है वो सब कैसा था करके। और अब मुझे पता चल रहा है कि मेरी वाइफ भी मेरे से अपना पीछा छुड़ाना चाहती है और हो सकता है कि ये मेरा पनिशमेंट हो, मेरा पनिशमेंट हो, ऐसा करके दादाजी बहुत ही सैड हो जाते हैं। और तभी उन्हें आवाज़ आती है हुएरिन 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 फैंग करके। अब ना दादाजी की ना एकदम से आंखें चौंक जाती है और वो एकदम से गहरी सांस लेके उठ पड़ते हैं और बोलते हैं कि वहाँ कौन है, कौन मुझे बुला रहा है। अब दादाजी देखते हैं कि उनकी जो फर्स्ट वाइफ है वो आई है और उसका नाम एक्सियाओ है और वो अपने हस्बैंड को आके बोलती है हेलो, और बहुत लंबा समय हो गया हम मिले नहीं है करके। और वो बहुत ही खुशी खुशी से अपने हस्बैंड को देखती है और बोलती है हम तुम्हें यहाँ लेने आए हैं। तो दादाजी बोलते हैं कि मुझे लेने आए हो, और तभी उनकी फर्स्ट वाइफ बोलती है कि ये बिल्कुल भी इजी नहीं था तुम्हारा इंतज़ार करना, लेकिन अब तुमने अपने सारे काम कर लिए हैं ऑलमोस्ट। तो पूछते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, क्या तुम्हें डर लग रहा है मरने से, क्या तुम हमारे साथ नहीं आना चाहते हो। तो दादाजी अपनी फर्स्ट वाइफ का हाथ पकड़ते हुए बोलते हैं क्या मैं सपना देख रहा हूँ एक्सियाओ, क्या तुम सच में आई हो? आफ्टर ऑल इतने सारे ईयर्स के बाद तुम फाइनली मुझे मेरे ड्रीम्स में मिलने के लिए आई हो। तभी ना उनको दादाजी को एक और एक आवाज़ सुनाई देती है जो कोई बोल रहा होता है डैड करके। और ये जो होता है ना उनका बेटा यानी CEO के फादर आए होते हैं और वो देखते हैं कि CEO के फादर जो है उसको उनके ग्रैंडफादर देखते हैं और बोलते हैं कि बेटा एक्सुरान, और तभी ये लोग उनको हाय बोलते हैं।
और पूछते हैं कि तुम यहाँ कैसे आए। और तभी इनकी जो फर्स्ट वाइफ होती है वो बोलती है कि क्या आप हमारे साथ आना चाहोगे, हम लोग आपका बहुत समय से इंतज़ार कर रहे थे और ऑनेस्टली बोलूँ तो मैं ना तुम्हारा इंतज़ार करते करते थक गई हूँ करके, और तुम बहुत ही लकी हो कि मैं तुम्हें अभी भी प्यार करती हूँ। और यदि तुमको मैं प्यार नहीं करती तो मेरे जो कब्र के बाजू में जिस आदमी का कब्र पड़ा है ना, मैं उसके साथ में ही भाग जाने का सोच रही थी, लेकिन मैं जो हूँ बहुत प्रिटी हूँ और मेरे जो सूटर्स हैं, मतलब मुझे पटाने वाले लोग बहुत सारे हैं, और यदि तुम मेरे साथ आना नहीं चाहोगे तो मैं वाकई में तुम्हें छोड़ के चली जाऊँगी। तो दादाजी बोलते हैं कि अरे अब मैं तुम्हारे साथ आऊँगा, मैं तुम्हारे साथ आऊँगा, लेकिन तो आ, इनकी जो फर्स्ट वाइफ है बोलती है ठीक है मैं तुम्हें थोड़ा सा टाइम देती हूँ, तुम सारी चीज़ों के साथ डील कर लो और उसके बाद फिर मैं तुम्हें दो दिन के बाद लेने आऊँगी। दादा सोचते हैं कि उन्हें किस चीज़ के साथ डील करना है करके, तो फिर अपने सपनों की दुनिया में उनकी ये सब हो रहा होता है और वो अपनी फर्स्ट वाइफ से माफ़ी मांगते हैं और बोलते हैं कि मैं ट्रूथ को एक्सेप्ट नहीं कर सका और मैं तुम्हारे लिए जस्टिस भी नहीं लेके आ सका और मैं बहुत ही वर्स्ट फादर हूँ करके आ, आ, और हस्बैंड हूँ करके, आ, क्या तुम लोग कभी मुझे माफ़ कर सकोगे क्या। तभी उनका बेटा यानी CEO के फादर और मदर बोलते हैं कि डैड ये सब पास्ट में था और आपने जिनयाओ को बहुत ही अच्छे से बड़ा किया है और आपने उसे प्रोटेक्ट भी किया है और हम लोग इसी में बहुत खुश हैं। और तभी दादी जी जो है इनकी मतलब रियल ग्रैंड मदर और दादाजी की फर्स्ट वाइफ बोलती है कि जो मेरा जिनयाओ बहुत ही स्वीट है और उसने तुम्हें मल्टीपल चांस दिए और उसने तुम्हारी बहुत देख रेख की, बट तुम जो हो तुमने बिल्कुल भी नहीं देखा, ऐसा कह के अपने हस्बैंड के सिर के ऊपर एक थपकी सी मार देती है और बोलती है कि अब तुम्हें ये सब सही करना पड़ेगा और नहीं तो तुम अकेले ही यहाँ पर मरोगे और हम लोगों को और अपने बच्चों को कभी नहीं देखोगे और जाके कहीं जाके अपना लोनली घोस्ट में बदल जाना तुम। तब दादाजी सोचते हैं कि भाई आ, मरने के बाद भी यदि मैं अपनी पहले बीवी से ना मिलूंगा तो कितनी बुरी बात हो जाएगी। तो वो फट से बोलने लगते हैं कि ठीक है ठीक है मैं सब चीज़ों का टेक केयर करूँगा। और तभी दादी जी बोलती हैं, हमारी पहली दादी जी बोलती हैं कि ठीक है अब तुम जल्दी जाओ और जल्दी जाके सब ठीक करो। और दादाजी के माथे पे कुछ उंगली से करती है और दादाजी एकदम से लेट जाते हैं।
और तभी दूसरे दिन उठते हैं दादाजी और सोचते हैं मुझे डील करना है, इन सब चीज़ों से डील करना है और वो जो है वो मुझे लेने आएगी करके। ये अपनी वाइफ, फर्स्ट वाइफ के बारे में याद कर रहे हैं जो अभी अभी सपने में दिखी थी। और बोलते हैं कि शी इज़ कमिंग, वो आ रही है मुझे लेने के लिए। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि दूसरे दिन दादाजी जो हैं वो रियल एस्टेट और एसेट्स डिस्ट्रीब्यूशन और इन सब के लिए अपने वकील को बुलाते हैं और बोलते हैं कि फैंग ग्रुप के जो शेयर्स हैं, फिजिकल प्रॉपर्टी है, कैश और बैंक का डिपॉजिट है, स्टॉक और बॉन्ड्स है, इक्विटी है, पेंटिंग्स हैं, ज्वेल्स हैं, एवरीथिंग जो है वो सब मास्टर यिन यान फैंग को जाएगा, यानी कि रूरू को जाएगा। तो जो हमारे दादाजी हैं वो अपनी आधे से अधिक प्रॉपर्टी जो है रूरू के नाम पे कर देते हैं। फिर वो बोलते हैं कि हाउएवर जब तक यंग मास्टर रूरू एडल्टहुड में नहीं जाते हैं तब तक ये प्रॉपर्टी का सारा ध्यान जिनयाओ रखेगा करके, मतलब हमारे CEO रखेंगे और ये मेरी विल है करके। और फिर बाद में बोलते हैं कि मुझे यकीन है कि आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं जो भी मेरी विल में था। और मिस्टर जैंग जो है उन्होंने कहा है कि आ, मतलब सब कानाफूसी करने लगते हैं और बोलते हैं कि आ, एक दूसरे से बोलते हैं कि ये वाकई में सारी अपनी प्रॉपर्टी जो है कि बेबी के नाम पे छोड़ के जा रहे हैं जो अभी तक ठीक से बोलना भी नहीं सीखा, क्या इनका दिमाग ख़राब हो गया है। और क्या कहते हैं, यदि ये जिनयाओ को नहीं देते तो इसमें कोई सरप्राइज़ वाली बात नहीं है, लेकिन किसी और एडल्ट को देना भी सही होता। और तभी इनके अंकल बोलते हैं कि एक बेबी क्या कर लेगा। और तभी उनकी माँ बोलती है कि ये बहुत ही ऑकवर्ड सिचुएशन है। और दूसरे लोग बोलते हैं कि देखो मैडम फैंग को देखो, उनको तो देख के लग नहीं रहा है कि वो ये चीज़ को एक्सेप्ट करेगी। तो मैडम फैंग जो है, मतलब हमारे दादाजी की जो सेकंड वाइफ है, वो बोलती है हुआरिन, ये तुम क्या कह रहे हो, हाँ तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, मैं तुम्हारी वाइफ हूँ। और तभी दादाजी बोलते हैं लेकिन अब तुम मेरी वाइफ नहीं हो करके। और तभी ना लॉयर एक पेपर निकालता है और दादी जी के हाथ में देता है और दादी जी बोलती हैं कि ये क्या है। और तभी वहाँ से आवाज़ आती है कि ये काम करो, ये पेपर्स को साइन कर दो, ये डिवोर्स पेपर है। जैसे ही सब लोग देखते हैं कि ये डिवोर्स पेपर है, उनका मुँह खुला का खुला रह जाता है। उनकी बड़ी बेटी बोलती है कि इनके डैड आप पागल हो गए हैं, आपने सारी चीज़ें एक तो किसी और को दे दी और मॉम को आप डिवोर्स दे रहे हो करके, और आप लोग इतने साल से एक साथ थे, आप ऐसा कैसे कर सकते हो, और आप जो हो वैसे भी मरने वाले हो। तभी उनकी छोटी बेटी चिल्लाती है अपनी बड़ी बहन के ऊपर, बोलती है यूलिंग।
और तभी इनका जो भाई है, बड़ा भाई, वो बोलता है क्या डैड आप अभी भी बीमार हैं? आपने सारी फैमिली तो जिनियाओ को दे दी है और वो हम में से एक नहीं है करके, और आप ऐसा सारा सामान बच्चे के नाम पे कैसे छोड़ सकते हो, और ये जो है रूल के ख़िलाफ़ है, और मैं आपका बेटा हूँ, एंड यदि ऐसा नहीं भी हो तो भी आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, और आप क्या सोच रहे हैं करके। तो ये बोलता है कि तुम्हारे जो ग्रैंडफादर हैं उन्होंने कुछ इम्पॉर्टेंट चीज़ें तुमको कही थी क्या? क्या तुम्हें लगता है कि जो उन्होंने कही थी वो विल के बारे में कही थी, और तुमने सब कुछ रेफ्यूज़ भी कर दिया था कि तुम्हें प्रॉपर्टी वगैरह नहीं चाहिए, तब भी उन्होंने ये सारी चीज़ें रूरू के लिए छोड़ दी, क्या ये ठीक रहेगा क्या? और ये तो पूछो ही मत, इसके बारे में तो बात मत करो। आ, हम लोग तो वैसे भी आउटसाइडर हैं और उन लोगों हम लोगों ने भी सब सुन लिया है, और मुझे नहीं लगता कि हम सबको यहाँ पर होना भी चाहिए। तो CEO बोलता है कि तुम मेरे पार्टनर हो, तुम आउटसाइडर नहीं हो करके। तो हमारे ये का जो दिल है वो धक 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 धड़कने लगता है और उसे बहुत ब्लश होता है। अब हमारी दादी जो है, हैं वो रोने लगती है और बोलती है कि इतने साल तक मैंने तुम्हारे साथ रही, कितना टफ था रहना, क्या तुम मुझे नहीं जानते, क्या तुम मेरे पे अभी भी डाउट कर रहे हो? तो दादाजी बहुत इरिटेट होते हैं और बोलते हैं कि अपना नाटक बंद करो, अब मैं तुम्हारे से मैं तुम्हारे द्वारा उल्लू नहीं बनाया जा सकता और मैं जो हूँ बैक डाउन नहीं करूँगा। मैंने जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है और तुम्हारा हस्बैंड बनने के लिए है, और हमारा जो प्यार है वो बहुत पहले ही उड़ चुका है करके, और तुम जानती हो कि तुमने क्या किया है, और क्या तुम्हें डर नहीं लगता कि जो तुमने किया है उसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या होगा करके। मतलब जो इनकी सेकंड वाइफ है उन्होंने इनके बेटे का एक्सीडेंट कराया तो ये बात दादाजी को कंफर्म हो गई है करके। अब रात हो जाती है, सब लोग अपने अपने घर चले जाते हैं और जो दादाजी हैं वो अपने हॉस्पिटल बेड पे लेटे होते हैं और सोच रहे होते हैं कि जब एज़ लॉन्ग एज़ तुम जब तक ये लोग मेरे साथ होंगे हम नेक्स्ट लाइफ में मतलब ठीक होंगे करके, वो अपने मन में ऐसा अपने परिवार के बारे में सोचते हैं और सोचते हैं कि उतना डरावना नहीं होगा। तभी उन्हें अपने बेटे और बेटे की वाइफ की याद आती है और वो उनको सपने में देखते हैं और बोलते हैं कि यदि मुझे पता होता कि वो लोग मेरा इंतज़ार करेंगे तो मैंने इतने साल तक देर नहीं लगाई होती। मतलब ये अपने बच्चों के साथ मिलना चाहते हैं, तो ये सोच रहे हैं कि यदि मैं पहले ही मर जाता तो मुझे इतने साल तक ऐसे अपने बच्चों से दूर नहीं रहना पड़ता।
और वो सोचते हैं कि मैं रेडी हो गया हूँ करके। और तभी वहाँ दिखाते हैं दूसरी तरफ कि रूरू अपने पार्क में है, मतलब उसके ड्रीम वाले पार्क में, और वहाँ वो खड़ा हुआ है। गाइज़ मैं यहाँ पर एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ, क्योंकि हो सकता है ये सब आपके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो कि ये जो स्टोरी फ़िलहाल अभी चल रही है ना, ये ड्रीम्स में चल रही है। तो दादाजी के ड्रीम्स आपने देखे, वहीं रूरू अपने ड्रीम्स में सबको मिलवा सकता है, ये भी आप लोग जानते हैं। तो आप लोग इस चीज़ में कंफ्यूज मत होइएगा कि कोई आदमी मरने के बाद कैसे किसी और को मिल रहा है, क्योंकि ये लोग जो भी मरने के बाद मिल रहे हैं वो सब ड्रीम्स में मिल रहे हैं। इन लोगों के अपने ड्रीम्स हैं और रूरू के ड्रीम में ये लोग आ जा सकते हैं। तो ठीक है, आगे शुरुआत करते हैं। अब रूरू का हम प्लेग्राउंड देखते हैं, जहाँ रूरू अपने ड्रीम्स की प्लेग्राउंड लैंड में खेल रहा होता है। और देखिए लैंड कितनी अच्छी है, ऊपर बिग हेड भी दिखाया गया है। और रूरू थोड़ा सा दुखी हो जाता है। तभी CEO और ये पूछते हैं कि रूरू क्या बात है, क्या प्रॉब्लम है। तो रूरू बहुत दुखी होता है और बोलता है वो जा रहे हैं। अब क्योंकि रूरू में स्पेशल पावर है, इसलिए रूरू को पता चल जाता है जो भी उससे कनेक्टेड लोग हैं कि किसके साथ क्या प्रॉब्लम है। तो इसको पता चल गया कि इसके जो दादाजी हैं उनकी डेथ हो रही है करके। तो ये ये बोलता है कि हाँ आ, आ, मुझे तो लगा था अभी हम लोग यहाँ पर आए हैं और आ, क्या इतनी जल्दी सुबह हो गई है करके। तो रूरू बोलता है आ, वो जा रहे हैं, वो जा रहे हैं। और रूरू जो है बहुत पैनिक करने लगता है और उसे बहुत बेचैनी होने लगती है। और तभी बताता है कि ग्रैंडपा जो है वो लीव कर रहे हैं करके। और ग्रैंडफादर जो होते हैं इनके वो हॉस्पिटल बेड पे अभी भी पड़े होते हैं और आ, आ, मतलब आ, इन वह अपने इस वर्ल्ड को उन्होंने छोड़ दिया है। और वो उठते हैं और अपनी वाइफ को ढूंढते हैं, फर्स्ट वाइफ को ढूंढते हैं। देखिए यहाँ पर ग्रैंडफादर की दो बीवियाँ हैं, एक वो जो छोटे-छोटे बाल वाली औरत है वो इनकी सेकंड बीवी है जो कि बहुत ही क्लेवर है और चालाक है। और जो इनकी फर्स्ट बीवी है वो अभी अभी आप लोगों ने इनको सपने में देखा, ये वो है। तो वो अपनी बीवी को ढूंढ रहे हैं, फर्स्ट बीवी को, और बोलती हैं कि आ, क्या वो लोग अभी तक नहीं आए। और वो अपनी बीवी को आवाज़ लगाते हैं कि एक्स आओ, एक्स रुआन, तुम लोग कहाँ हो करके। और मैंने सब चीज़ों का देखभाल कर लिया, मतलब आने से पहले जैसे इन्होंने अपनी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रीब्यूट किया, ये सब इन्होंने कर लिया है। और कहते हैं कि मैंने डिसाइड किया है कि मैं तुम लोगों को अर्ली ज्वाइन कर लूँगा। मतलब इनकी बीवी ने कहा था कि वो इन्हें दो दिन बाद लेने आएंगी, लेकिन दादाजी को सब्र नहीं हुआ अपनी पहली बीवी से मिलने का, तो उन्होंने दो दिन पहले ही दुनिया छोड़ दी। अब वो अपनी बीवी को यहाँ वहाँ ढूंढते हैं कि एक्स आओ, एक्स आओ, कहाँ हो तुम, और अपने बेटे को भी ढूंढते हैं और सोचते हैं कि यहाँ पर कोई क्यों नहीं दिख रहा है, क्या वो लोग मैंने जो काम किया है और जिस तरीके से मैंने चीज़ों को हैंडल किया है इससे वो सेटिस्फाइड नहीं है क्या करके। अम, लेकिन अब मैं वापस नहीं जा सकता करके, यदि वो लोग मुझे लेने नहीं आएंगे तो मैं वापस कैसे जाऊंगा करके। अपना उनकी वाइफ पीछे से आती है और उनके कंधे पे हाथ रखती है और उन्हें थपथपाती है। दादाजी एकदम से डर जाते हैं और तभी उनकी वाइफ बोलती है कि मैंने तुम्हें कहा था कि तुम सारी चीज़ों को सेटल डाउन करके रखना, लेकिन मैंने ये कभी नहीं कहा था कि तुम अपनी डेथ के लिए रश करना, यानी अपनी डेथ को फॉरवर्ड ले आना करके। और तुम तो दादाजी बोलते हैं एक्सियाओ तुम यहाँ पर हो, मुझे लगा कि तुम मुझे यहाँ पिक करने नहीं आना चाहती हो और मुझे बहुत डर लग रहा था आ, कि तुम मेरा इंतज़ार नहीं करोगी, तो मैं मैंने जल्दी ही दो दिन पहले ही आ गया हूँ करके। और तभी उनकी वाइफ बोलती है, पहली वाइफ बोलती है तो तुमने सारा मैटर अपने हाथ में ले लिया करके, और मुझे लगा था कि तुम मरने से डरते हो करके, तुम कैसे ऐसे मतलब सडनली अपने आप को मेरी दुनिया में लेके आ सकते हो दो दिन बाद की जगह दो दिन पहले। और तभी दादाजी बोलते हैं कि मैं तो बस तुम्हें जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी देखना चाहता था, इसलिए मैं तुम्हारी दुनिया में आ गया और तुमको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने सब चीज़ों की देखभाल सही तरीके से कर दी है और मैंने अपना जो जितना भी पोजीशन था सब जिन्याओ के बच्चे के लिए छोड़ दिया है और मैंने डिवोर्स भी फाइल कर दिया है और मैंने अपने लॉयर को भी बोल दिया है कि एक्सीडेंट का केस जो है उसको जिन्याओ को दे दे और जिन्याओ को डील करने दे। और मेरी जो लाइफ है वो अभी तक अच्छी नहीं चल रही थी और बहुत ही ज़्यादा लंबी थी, अब मैं तुम्हारे साथ आ गया हूँ करके, तुमसे मिलने आ गया करके। और वो अपनी वाइफ से सॉरी कहते हैं और बोलते हैं कि जब से तुम आ, आई हो करके और मैं तब से तुमसे मिलने के लिए बेताब हो रहा था, वैसे भी हमने ये सिक बॉडी से परेशान हो गया था। तो इनकी जो वाइफ है, फर्स्ट वाइफ बोलती है कि you idiot, तुम इतने सालों से बीमार थे और क्या तुम थोड़े दिन और नहीं रुक सकते थे, और मैं वाकई में तुम्हारी हरकतों से सरप्राइज़ हो गई हूँ करके। तो दादाजी बताते हैं कि लेकिन एक्सियाओ मैं इतने सालों से सफ़र ही कर रहा था और जब तुम मुझे छोड़ के चली गई थी तब मैं मशीन की तरह काम कर रहा था और मेरे पास कोई भी गोल नहीं था ज़िंदगी में और कुछ भी नहीं था और मैं अपने खुद की केयर नहीं कर सकता था करके। और तभी ना हमारी दादी जी जो है फर्स्ट वाली, ये और भी ज़्यादा फ़नी दादी हैं, ये बेस्ट दादी हैं, और वो बोलती हैं अपने हस्बैंड को कि तुम इतने भी मिज़रेबल नहीं थे, मतलब इतनी भी तुम दयनीय नहीं थे और तुम मेरे जस्ट मरने के बाद ही तुमने दूसरी शादी कर ली थी और क्या तुम इतने सालों से खुश नहीं थे, और एकदम से हम करती हैं और आगे मुड़ जाती है। तो दादाजी एकदम से पपी आइज़ बनाने लगते हैं और बोलते हैं कि I am sorry x आओ, मैंने सब कुछ मैसअप कर दिया है और ये सब मेरा ही फॉल्ट था, मैंने शायद अपना दिमाग खो दिया होगा करके, और मैं सिर्फ उस औरत के लिए मतलब।
थिंग्स को ठीक करना चाहता था। और क्योंकि वो मेरी गर्लफ्रेंड थी और उसने अपना सारा यूथ मेरे ऊपर ही, अपनी जवानी सारी मेरे ऊपर ही बर्बाद कर दी थी, तो मैं सिर्फ उसके लिए ये चीज़ मेकअप करना चाहता था। लेकिन मुझे कभी रियलाइज़ नहीं हुआ कि वो औरत बहुत ही ज़्यादा विक्शियस होगी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा चालबाज होगी। और मैं ये देख नहीं पाया और इसलिए मैं उसे जाने नहीं दे पाया। यानी कि ये हमारी जो सेकंड वाइफ है दादाजी की स्टेप वाइफ, जिनयाओ की स्टेप ग्रैंड मदर, उनके बारे में बात कर रहे हैं। जो मैंने अभी आपको बताया था, ये छोटे बाल वाली सेकंड वाइफ है और बड़े बाल वाली फर्स्ट वाइफ है। फर्स्ट वाइफ अच्छी है, सेकंड वाइफ बहुत चालाक है। तो वो बोलते हैं मैंने उसको जिनयाओ को भी हर्ट करने दिया और मैं अपने खुद के बेटे को भी हर्ट करने दिया, आ, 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 लेकिन मैं इस बार उसको उस जो भी वो करना चाहती है वो करने नहीं दूंगा और उसको पनिशमेंट मिलेगा और वो पनिशमेंट डिज़र्व करती है। वो अपनी वाइफ से, मतलब हमारे दादा जो दादाजी जो हैं वो अपनी फर्स्ट वाइफ से प्रॉमिस करते हैं। तो दादी जी बोलती हैं कि अरे तुम कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, ये सब भूल जाओ, आ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी भी चीज़ से, वैसे भी हम तो मर गए हैं और मैं तो बहुत पहले ही मर चुकी थी और मैंने कभी ये सोचा नहीं था कि तुम सिंगल रहोगे अपनी पूरी लाइफ मेरे मरने के बाद। और इसके इसके अलावा हम लोग ने जब मैरिज की थी तो ये सिर्फ बिज़नेस इंटरेस्ट के कारण मैरिज हुई थी, तो मैंने मेरी कोई भी एक्सपेक्टेशन तुमसे वैसे भी नहीं थी। तो दादाजी बहुत सैड हो जाते हैं, बोलते हैं एक्सियाओ बोल तभी दादी बोलती हैं कि इन ट्रुथ यानी सच्चाई में आ, मैंने तुमसे कभी भी कोई भी एक्सपेक्टेशन फर्स्ट प्लेस में नहीं रखी थी और मैंने कभी सोचा नहीं था कि हम लोगों का जो रिलेशनशिप है इतना लॉन्ग और ठीक चलेगा, और तुमने मेरे केयर की, मेरा रिस्पेक्ट किया और तुमने मुझे ट्रीट भी सिंसियरली किया जब हम लोग तो साथ में थे, और तुमने आ, मेरे सामने कन्फेशन भी किया था कि तुम्हारी एक एक्स गर्लफ्रेंड और फर्स्ट लव है, और तो इसमें जो है तुम्हारा कोई फॉल्ट नहीं है और मैं किसी भी चीज़ की अब परवाह नहीं करती हूँ, और मुझे पता है कि तुम बहुत ही ऐसे आदमी हो जिसे धोखा आसानी से ना दिया जाए, और वो जो औरत है वो बहुत ही चालाक है। तो दादाजी फिर भी उसको सॉरी सॉरी बोलते हैं और बोलते हैं कि यदि मुझे पहले ही रियलाइज़ हो जाता कि आ, मैं मुझे तुमसे कितना प्यार है करके, तो आ, मैं उस औरत से दूर रहता करके, मैं आ, तुम्हें कभी भी हर्ट नहीं करना चाहता था। मुझे अपने आप से नफ़रत होती है जब भी मैं ये सोचता हूँ।
तो तभी वो बोलते हैं कि तुमने कहा था कि तुम हर चीज़ में गुड हो, लेकिन तुम जब भी प्यार की बात आती है ना तो तुम एकदम से बेवकूफ़ हो जाते हो ओल्ड मैन करके, यानी वो अपने हस्बैंड को ओल्ड मैन पुकारती है और बोलती है कि फॉरगेट इट, भूल जाओ, और अब तो तुम वैसे भी मर चुके हैं, तो इन चीज़ों को जाने दो। और तभी दादाजी बताते हैं कि मुझे डाउट तो था कि तुम मुझसे इतने सालों से प्यार करती हो करके, और दैट तुम मुझे उस औरत के साथ ऐसे छोड़ गई करके, और तुमने कभी भी इधर उधर कोई भी मैस नहीं फैलाया करके, और तुम्हारे पास बहुत सारा अपॉर्चुनिटीज़ और पावर था जिसकी वजह से वो औरत तुम्हारे पीछे पड़ गई, और इसी वजह से मैंने अपने आप को कहा कि मुझे वेट करना चाहिए, अब मैं भी शायद तुम अपना दिमाग बदल लो, और नहीं तो मैं तो तुम्हें छोड़ के जाने ही वाली थी। तो, तो दादाजी बोलते हैं एक्सियाओ एक्सियाओ, और तभी ना उनकी वाइफ जो है इस सिर के ऊपर एक हाथ रखती है, उसमें से कुछ ग्लो होता है और बोलती है कि तुमने अपना टेस्ट जो है पास कर लिया है। अब जो दादाजी हैं उनके पीछे काफ़ी ग्लो होता है और वो कुछ देख रहे होते हैं और बोलते हैं कि हाँ अब उन्हें अच्छा फील हो रहा है। और तभी उनकी पहली वाइफ बोलती है मुझे बिलीव नहीं हो रहा है कि अब तुम बुढ़े हो गए हो करके, अब तुम एक ओल्ड मैन की तरह। और बोलती है कि यहाँ पर वेट करो और हमारा बेटा और बहू जो है वो अभी भी सिमेट्री में है, मैं उन लोगों को यहाँ बुला के लाती हूँ, और तुम जो हो अब हमारी फैमिली में आ गए हो आफ्टर लाइफ, तो अब हम लोग टुगेदर रहेंगे। तो दादाजी बोलते हैं ठीक है मैं यहाँ पर वेट करता हूँ, और बोलते हैं कि मैं यहीं पे तुम्हारा वेट करूँगा। और तभी दिखाते हैं दूसरी तरफ कि ये बोलता है कि इसका क्या मतलब है, और CEO बोलता है कि ग्रैंडफादर किधर जा रहे हैं। और तभी रूरू बोलता है तुम लोग जल्दी करो मेरे साथ आओ। तो रूरू तो अपनी डकी बाइक पे बैठ जाता है और ये दोनों बैठेंगे कि नहीं वो तो नहीं पता, और बोलता है व्रुम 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 करता है। अब दिखाते हैं कि सब लोग एक एक बादल पे बैठे हुए हैं और जो रूरू है वो एकदम स्पीड में अपनी डकी बाइक चला रहा है और दादाजी एक तरफ खड़े हैं और अकेले सोच रहे हैं कि इतना टाइम हो गया ये लोग कहाँ चले गए हैं और वो अभी तक वापस क्यों नहीं आई हैं। रूरू को दादाजी दिखाई दे जाते हैं और रूरू वहाँ से चिल्लाता है ग्रैंडपा ग्रेट ग्रैंडपा। और तभी हमारे दादाजी जो है ना बेसिकली मरने के बाद यंग हो गए हैं। तो दादाजी के सिर के ऊपर क्वेश्चन मार्क बनते हैं और दादाजी सोचते हैं कि मुझे यहाँ पर रूरू की आवाज़ क्यों सुनाई दे रही है। तभी CEO बोलता है ग्रैंडपा, ये भी बोलता है ग्रैंडपा, और ग्रैंडपा ग्रैंडपा करके सब लोग चिल्लाने लगते हैं। अब दादाजी देखते हैं कि CEO यहाँ पर आया है तो दादाजी देख के बोलते हैं जिनियाओ, और, और तभी सब लोग बोलते हैं ग्रैंडपा।
तभी ये बोलते हैं, तुम लोगों को गलतफहमी तो नहीं हो गई है, ये आदमी इतना यंग कैसे है, ये कैसे अपने ग्रैंडफादर हो सकते हैं? क्योंकि ग्रैंडफादर तो वाकई में बुढ़े थे ना, लेकिन उनकी वाइफ ने कहा कि तुम तो बहुत ही ओल्ड दिख रहे हो, तो उनकी वाइफ ने जादू से अपने हस्बैंड को यंग कर दिया। तभी ग्रैंडफादर जो हैं इनके वो बोलते हैं, खुश हो जाते हैं और बोलते हैं कि रूरू तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो? आ, आ, तभी रूरू हंस के बोलता है कि रूरू को पता था कि आप यहाँ रहते हो, तो रूरू हमको यहाँ पर यी और बिग हेड को मिलाने के लिए लेके आया है। और तभी CEO बहुत हक्का बक्का रहता है, उसको कुछ समझ में नहीं आता, तो वो फिर भी पूछता है कि क्या आप सच में मेरे ग्रैंड फादर हो? तो ग्रैंडफादर को थोड़ा शौक लगता है और बोलते हैं कि तुम मुझे पहचान नहीं पा रहे हो जिनियाओ। तो रूरू के छोटा भाई बिग हेड जो है वो आईना अपने सिर के ऊपर उठाता है और ग्रैंडफादर को दिखाता है। और ग्रैंडफादर जैसे ही आईना देखते हैं उनकी तो आंखें वाँखें फट जाती है, मुंह भी खुला रह जाता है और बोलते हैं हाँ ऐसा तो मैं जब दिखता था जब मैं यंग एज में था, अब मैं ऐसा कैसे दिखने लग गया, इसीलिए शायद ये बच्चे मुझे पहचान नहीं पा रहे हैं। और फिर उसके बाद दादाजी मन ही मन में बोलते हैं अरे वाह ये तो वैसे बेटर बेटर है। और तभी उन्हें याद आता है कि कैसे उनकी वाइफ ने कहा होता है कि मैं अभी भी तुम्हें ऐसे ओल्ड मैन में एक्सेप्ट नहीं कर सकती हूँ। और फिर उनके दिमाग में बल्ब चलता है कि ये जो किया है वो एक्सियाओ ने किया है। और वो फिर एक्सप्लेन करते हैं कि तुम्हारी ग्रैंड माँ जो है उन्होंने मुझे चेंज कर दिया है, जैसा मैं यंग एज में दिखता था वैसा। तो CEO बोलता है माय ग्रैंड मदर, यानी CEO को अब ये भी शौक लगता है कि अब उनकी फर्स्ट ग्रैंड मदर कहाँ से आ गई। और तो ग्रैंडफादर बड़े खुश होते हुए बोलते हैं तुमने उन्हें नहीं देखा है, ये तुम्हारी बायोलॉजिकल ग्रैंड माँ है जो मेरी पहली पत्नी है और वो अभी वापस आती होगी। और तभी बोलता है कि रूरू ने हमें बताया कि आप छोड़ के जा रहे हैं, तो आप कहाँ जा रहे हैं घर के? तो ग्रैंडफादर जो हैं वो बड़े खुश होते हैं और बोलते हैं कि मैं उस जगह पे जा रहा हूँ जहाँ पर मैं अपने प्यार के साथ आसानी से रह सकूँ, मतलब अपनी पहली वाइफ के साथ रह सकूँ। और तभी ना आवाज़ आती है हुआरिन, यानी कि इनकी वाइफ लौट आई है। और तभी इनकी वाइफ दिखाते हैं कि इनकी वाइफ CEO के फादर और CEO की मदर सब लोग आ गए हैं और बोलते हैं आ, आ, कि तुम अभी तक यहीं पे हो, और वो बोलती हैं हम लोग आ गए हैं करके। अब वहाँ पर दिखाते हैं CEO के फादर, CEO की मम्मी। CEO अपने फादर को देखता है और उसकी आंखें फट जाती हैं। अब क्या होता है, दादी जी थोड़ा ऊंचाई से थोड़ी नीचाई पे आती हैं और अपने हस्बैंड का हाथ पकड़ती है। और तभी ग्रैंडफादर ने कि जिनियाओ ये तुम्हारी ग्रैंड मदर है, कम से हेलो। तो CEO अपनी ग्रैंड मदर को हेलो बोलता है। ग्रैंड मदर भी CEO को देखती है, यानी अपने नातिन को देखती है और बोलती है अभी तक तुम अपने पेरेंट्स से नहीं मिले, तो ये तुम्हारे फादर एक्सुरान है और ये तुम्हारी मदर जो है एक्सिया है करके। फादर मदर जो है दोनों जिनियाओ बोलते हैं और जिनियाओ जो है वो डैड मॉम बोलता है। और और तभी दादी जी को होश आता है कि हम लोग तो सब मरे हुए हैं, तो हम लोग यहाँ पर हैं, हमें समझ में आ रहा है, लेकिन my dear boy तुम यहाँ क्या कर रहे हो, क्या कुछ हो गया है? और ऐसा मत कहना कि तुम तुम लोगों को मतलब तुम लोग भी मर गए हो और तुमको कोई हेल्प की ज़रूरत है, और तुम्हारी जो मरी हुई ग्रैंड माँ है वो तुम्हारे बारे में चिंता कर रही है। अब सबके सबके ना मुंह के ऊपर ना वो बन जाते हैं, गोल गोल चक्री घूमने लगती है कि इनकी ग्रैंड मदर कितनी फ़नी है और कुछ भी बात बोलती है। और तभी वो देखती है कि उनका जो ग्रेट ग्रैंडसन है यानी रूरू, उसको देखती है तो वो और भी बहुत चक्की रह जाती है और वो बोलती है कि अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो। और यी के सिर के ऊपर वो बिग हेड को दे, देखती है तो यी बताता है कि सॉरी हम लोग ऐसे अचानक आ गए करके। आ, तभी ग्रैंड माँ बोलती है कि आ, कि जो तुम्हारी फैमिली है वो सुपर स्टार यी भी है इसके अंदर और मेरा जो ग्रेट ग्रैंडसन है वो भी यहाँ पर है। तो ग्रैंड माँ बड़ी कंफ्यूज हो रही होती है और पूछती है कि तुम लोगों को क्या हुआ, आ, क्या तुम लोग भी एक ही रात में सब मर गए क्या? तो ऐसा सोच के बोलती है ओ my God, ऐसा तो फैंग फैमिली का एंड नहीं होना चाहिए, मेरी जो तुम्हारी डेड ग्रैंड माँ है उसकी होप्स बहुत ज़्यादा है तुम्हारे लिए। अब ये सी और बिग हेड जो होते हैं अपनी ग्रैंड मदर की ऐसी बातों पे थोड़ा सा वो होते हैं, प्रतिक्रिया दिखाते हैं और बोलते हैं कि ग्रैंड माँ हम लोग जो हैं आपको ऐसा लग रहा है क्या कि मर गए हैं करके। आ, तो ग्रैंड मदर बोलती है लेकिन तुम लोग तो सब हवा में फ्लोट कर रहे हो ना, तो मर ही गए होगे करके। आ, तो जिनयाओ बोलता है कि लेकिन कोई चिंता करने की बात नहीं है, हम लोग ठीक हैं और ये जो एबिलिटी है इस प्रकार की वो रूरू की है, हम उसके द्वारा आप लोगों को ड्रीम्स में आके मिल सकते हैं, रूरू जो है बहुत ही अमेजिंग है करके। और तो ग्रैंड माँ और कंफ्यूज हो जाती है, बोलती है रूरू का ड्रीम, और तो क्या तुम्हारी जो सोल है वो क्या बॉडी के बाहर आ सकती है हमारे ड्रीम्स के अंदर, आ, क्या ये कुछ डेंजरस नहीं होगा, और ये बहुत इसको यदि तुमने कहीं खो दिया तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, तो एक काम करो तुम लोग जल्दी करो, जल्दी से वापस अपने अपने बॉडी में चले जाओ करके। आ, आ, तो जिन याओ बोलता है कि लेकिन मुझे नहीं लगता कि हमारे सोल ने हमारा बॉडी छोड़ दिया है, परहैप्स यानी हो सकता है कि हमारी स्पिरिट्स जो है वो किसी एक स्पेशल स्पेस के अंदर ट्रैवल कर गई हो करके, पर आप चिंता मत करो, आ, हम जब उठेंगे तो हम वैसे ही उठेंगे जैसे हम रोज़ सुबह उठते हैं करके। अब इनका जो पूरा परिवार है इन दोनों को देखने लगता है और तभी यही बोलता है कि भाई एक सेकंड रुको।
और तभी बोलते हैं कि ग्रैंडपा फैंग जो है वो यहाँ पर है, तुमने कहा था। तो क्या वो वाकई में, और तभी CEO पूछते हैं कि ग्रैंडपा क्या आपने वाकई में, तो ग्रैंडफादर बोलते हैं कि जिनियाओ सॉरी, मैंने जो डिसीजन है अपने गुड बाय का वो मैंने अपने आप ही ले लिया तुम लोगों को बिना बताए वे, और मैं तुम्हारी ग्रैंड मदर से बहुत पहले से ही मिलना चाहता था और बहुत जल्दी थी मुझे मिलने की, इसलिए मैंने वो दुनिया छोड़ दी और तुम्हारी ग्रैंड मदर की दुनिया में मैं आ गया। और तभी जिनियाओ को समझ में नहीं आता कि क्या वो बोले। और तभी ग्रैंड मदर पीछे से बोलती है तुम ऐसे रेकलेस कैसे हो सकते हो और तुमने उसे गुड बाय भी नहीं कहा, और जो यदि जिनियाओ यहाँ नहीं आता आ, तो उसे कैसे पता चलता और उसके तुम्हारी डेथ की जो न्यूज़ है फिर उसे न्यूज़पेपर में पढ़नी पड़ती, और तुम्हारे साथ क्या मैटर है, क्या प्रॉब्लम है करके। मतलब जो दादी जी है वो इस बात से दुखी नहीं हो रही है कि उसके हस्बैंड मर के उसको यहाँ मिलने आ गए, इस बात से दुखी हो रही है कि यदि वो गुड बाय नहीं कहा और उसे जिनियाओ यहाँ नहीं होता तो बेचारे को न्यूज़ जो है वो दूसरे दिन न्यूज़पेपर में पता चलती है। और तो दादाजी बोलते हैं सॉरी करके, और बोलते हैं कि जिनियाओ तुम दुखी मत होना, तुम्हारी जो ग्रैंड मदर और मैं हूँ अब हम दोनों मिल गए हैं और हम हम अपनी लाइफ को हैप्पीली रहेंगे करके, और मेरे को ना कोई भी वरीज़ नहीं है और रिग्रेट्स नहीं है, कोई भी पछतावा नहीं है कि मैंने वो वर्ल्ड छोड़ दिया है करके। और मैं जब इस दुनिया में आया तो मैं बहुत हैप्पी था और मैं होप करता हूँ कि तुम लोग भी अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से जियो और एक एक पल को चेरिश करो करके। और मैंने अपने लॉयर को भी बोल दिया है कि वो तुमको तुम्हारे फादर के केस के साथ हेल्प करे और वो तुमसे जल्दी मिलने आएंगे। और सॉरी इस इस केस से मुझे डील करना चाहिए था, लेकिन मेरी जो बॉडी है ज़्यादा समय तक होल्ड अप नहीं कर पाई, तो अब तुम्हें करना पड़ेगा, आ, आ, तुम्हें ये सब आखिरी तक देखना पड़ेगा। तो CEO इमोशनल हो जाता है, बोलता है ग्रैंडफादर। और तभी उनकी दादी बोलती है कि चलो बहुत देर हो गई है, अब हम लोगों को जाना पड़ेगा। तो जाने से पहले बोलती है कि चिल्ड्रन मैं बहुत ही खुश हूँ कि मैं तुम लोगों को इस बार लास्ट टाइम देख पा रही हूँ और मुझे अब कोई भी ज़िंदगी से कोई भी रिग्रेट नहीं है, और तो तुम लोग अपनी अपनी जो है गुड केयर करना करके और अपना ध्यान रखना। और तभी ये बोलता है कि आपको सच में जाना पड़ेगा कि आप हमारे साथ थोड़ी देर और नहीं रुक सकते, और हम लोग जस्ट अभी मिले हैं और आ, मैं ये पहली बार जिन याओ के पेरेंट्स से मिल रहा हूँ करके। आ, तो दादी बोलती है कि हम लोग जो है इस वर्ल्ड में थोड़ी देर ही रह सकते हैं क्योंकि हमारे अनफिनिश्ड बिजनेस भी है और हम लोग यहाँ पर आए थे मेरे हस्बैंड को लेने के लिए और हम लोग जो है यहाँ पर फोर्स होके यहाँ पर रहे करके।
और अब जब वो हमारे साथ आ गया तो हमें मूव ऑन करना पड़ेगा। और यदि हम यहाँ से नहीं गए तो हमारी जो स्पिरिचुअल शक्ति है वो फेड हो जाएगी और हम लोग वैसे के वैसे हो जाएंगे जैसे हम बुढ़ापे में थे। तो रूरू बोलता है नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है करके, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है, तुम लोग जो हो रूरू के किंगडम में आ सकते हो और तुम लोग ना सबके सब रूरू के किंगडम में वेलकम हो। और मैं तुम लोगों को अपना प्ले पैलेस जो है, मतलब रूरू का जो किंगडम है वो देगा रहने के लिए, और तुम लोग वहाँ मेरे किंगडम में तब तक रह सकते हो जब तक तुम चाहो। मतलब रूरू के किंगडम में अब दादा दादी और जिनियाओ के पेरेंट्स भी रह सकते हैं। और तभी रूरू बोलता है कि रूरू जो है बहुत ही जनरस है। और तभी ना सब लोग जो ये मर गए हैं, जैसे CEO के मम्मी पापा और दादा दादी, वो बोलते हैं रूरू का किंगडम ये क्या चीज़ है। तो CEO बोलता है हाँ ग्रैंडपा ग्रैंडमा, मेरे मॉम डैड, यूसी, हम लोग यहाँ पर इसलिए आए हैं क्योंकि हमें रूरू लाया है और रूरू के पास ना स्पेशल एबिलिटी है और उसका ड्रीम का ड्रीम लैंड का स्पेस भी है। और तो हम लोग जो है ना उसकी ड्रीम्स के द्वारा उसके स्पेस में आ जाते हैं। और वो थैंक यू कहता है और बोलता है कि इवन ये जो है दिन में बहुत ही बिज़ी रहता है तो भी हम ना ड्रीम्स में रात को मिल लेते हैं और हम जब उठते हैं ना तो हम लोग टायर्ड भी नहीं होते हैं। तो यदि आप लोगों को कोई ऐतराज़ नहीं हो तो आप लोग हमारे साथ हम, हमारे किंगडम में आ सकते हो क्या। तो ये बोलता है हाँ रूरू जो है बहुत ही केपेबल है और वो अपने ड्रीम्स में हमको ला सकता है और हमको लगता है कि वो जो है हमको अपने ड्रीम्स में प्रोटेक्ट भी करेगा। और यदि आप लोग वहाँ रहोगे तो आप लोगों को यहाँ वहाँ भटकना भी नहीं पड़ेगा और आप लोग डिसअपियर भी नहीं होगे। और आप लोग यदि अभी चले गए तो जिनियाओ भी नहीं चाहेगा कि आप लोग इतनी जल्दी चले जाओ क्योंकि अभी अभी तो मिले हो। और तो रूरू बोलता है ठीक है आप लोग तब तक वहाँ रह सकते हो जब तक आपका मन करे, और ये बात सही है। और ऐसा बोल के वो बहुत ही प्राउड फील कर रहा होता है। और तभी ना दादी की आंखें चमक उठती है। अब इनकी दादी जो है ना थोड़ी कार्टून जैसी है, वो बोलती है कि सच्ची में ये बहुत मैजिकल है क्या, और मेरा जो ग्रेट ग्रैंडसन है वो इतना अमेजिंग कैसे है, और रूरू इज़ द ग्रेटेस्ट ऐसा कहती है। अब क्या होता है, बादलों की एक बड़ी कार बनती है जिसमें सारी फैमिली बैठती है और ना दादी जो होती है वो बहुत ही इंजॉय कर रही होती है, इधर उधर देखते बोलती है अमेजिंग, और मैंने ऐसा मैजिकल पैलेस पहले कभी नहीं देखा, मैंने मरने के बाद भी नहीं देखा। और तभी ना इनकी जो CEO की मदर है वो बोलती है कि एक्सो लुक।
वो तुम्हारी छोटी बहन का ड्रीम है। और तभी CEO के फादर बोलते हैं मुझे भी ऐसा लगता है कि वो थोड़ा बड़ी हो गई है। यहाँ दिखाते हैं कि CEO की छोटी आंट और उसका हस्बैंड और अब ये जो CEO के फादर हैं वो अपनी वाइफ से बोलते हैं कि लगता है मेरी बहन जो है वो बहुत ही खुश दिखाई दे रही है और यह एक अच्छी बात है। अब ये लोग रूरू के किंगडम में पहुँच चुके हैं और बोलता है रूरू की देखो ये अच्छी प्लेस है ना, तो दादी बोलती है ये तो अम्यूज़मेंट पार्क है क्या, और दादा बोलते हैं कि ये प्लेस कितनी अमेजिंग है। दादी बोलती है ऐसी चीज़ मैंने पहले कभी नहीं देखी। और रूरू बताता है कि वो देखो फेरी व्हील्स है और ये बहुत ही बड़ी फेरी व्हील है और वो रोलर कोस्टर है। तभी दादी बोलती कि ये कितना एक्साइटिंग दिख रहा है, मुझे यहाँ खेलना है तुम्हारे साथ, दादाजी को बोलती है। तो दादाजी बोलते हैं कि तुमको लगता है कि मुझे थोड़े कम हार्ट अटैक आएंगे यदि हम ऐसी चीज़ों पे गेम्स खेलेंगे, मतलब रोलर कोस्टर पे जाएंगे या फेरी व्हील्स में जाएंगे तो दादाजी को हार्ट अटैक आ सकता है। तो दादी जी ना अपने हस्बैंड के सिर के ऊपर एक मुक्का मार देती है और बोलती है कि अरे तुम पहले ही मर चुके हो, अब क्या तुमको हार्ट अटैक आएगा। और फिर दादी जी एकदम टशन में आ जाती है और दादी जी बोलती है अपनी बहू और बेटे को कि हम लोग बहुत समय से सीमेंट सिमेट्री में थे और अब तुम लोग किस चीज़ का वेट कर रहे हो, चलो हम लोग साथ में चलते हैं। तो उनकी बहू बोलती है कि कि क्या तुम अपनी माँ के साथ खेलना चाहते हो, मैं वो थोड़ा सा डर लग रहा है। और तो हस्बैंड बोलता है कि डोंट वरी मैं यहाँ पर हूँ। और तभी CEO बोलता है कि ऐसा क्यों नहीं करते कि हम लोग पहले रेस्टोरेंट कर जाएं करके और हम वहाँ पर पहले थोड़ी देर बात करते हैं और कुछ खाएं। तभी ना दादी जी के तो दिमाग में जैसे घंटी बज जाती है, वो सोचती है खाना, और यहाँ पर खाना भी मिलेगा, कहाँ है खाना। और आफ्टर लाइफ तो मतलब जो होता है मतलब कुछ खाने पीने को मिलता नहीं है ना, तो वो दिखाते हैं कि ऐसा कहा जाता है कि जब सोल डेस्परेट होती है आफ्टर लाइफ और बहुत समय तक एक ही जगह पर पड़ी रहती है तो तुम लोगों को वेट करना पड़ता है किसी और इंसान का। आ, और मैं अपने हस्बैंड का बहुत ही मिस कर रही थी, तो मैं उसको देखने के लिए एज सून एज आ सकी करके। और आ, वो सोचती है कि मुझे यहाँ पर वेट करना चाहिए अपने हस्बैंड का। और दिखाते हैं कि कुछ मोमेंट्स के बाद बोलते हैं कि आ, ये आदमी कुछ दिनों से पहले ही मरा हुआ है और इसने मेरा सारा पैसा ले लिया है और ये इधर उधर भाग रहा है दूसरी औरत के साथ, और ये जो ओल्ड मैन है और मैं उसका बिल्कुल इंतज़ार नहीं करूँगी और मैं ना दूसरा जन्म ले लूँगी और मैं इस आदमी से फिर से कभी भी नेक्स्ट लाइफ में नहीं मिलूँगी करके। ये ऐसा सब दादी अपने मन में सोच रही होती है।
जब वो मरी होती है। फिर दिखाते हैं कि कुछ सालों के बाद वो बोलती है कि ठीक से खड़े रहो, वहाँ पर स्टैंड स्ट्रेट रहो और कुछ काम करने में स्लैक मत करना, और नहीं तो तुम्हारा जो सोल है वो तुम्हारे बॉडी के अंदर से निकल जाएगी करके।
तो वो जो इनकी दादी होती है वो बोलती है कि क्या सच में यहाँ पर खाना है क्या? तो ये बताता है कि रूरू जो है वो कुछ भी बना सकता है और ये बिल्कुल भी रियल वर्ल्ड की तरह ही है और आपको जो चाहिए बस आप बता दीजिए रूरू को और वो आपके लिए कर देगा और आपको जितना भी चाहिए उतना आपको मिलेगा, ऐसा हमारा CEO कहता है। तो सबके सब बहुत चक्के रह जाते हैं और बहुत एक्साइटेड भी होते हैं। अब रूरू बोलता है कि ये रूरू का रेस्टोरेंट है और रूरू अपने हाथ में एक कॉपी लेके उसमें नोट करने के लिए खड़ा हो जाता है और नोट कर, करता है। सब लोग अपना ऑर्डर देते हैं। उनकी जो दादी होती है वो ऑर्डर देती है कि मुझे पिकल्ड पॉर्क चाहिए, sweet and sour pork rib भी चाहिए और रोस्टेड डक भी चाहिए और मुझे बहुत सारे मतलब रोस्टेड वगैरह मीट चाहिए करके, और मुझे लोटस रूट भी चाहिए, डेट्स भी चाहिए और ग्रीन पेपर भी चाहिए करके। और उनकी जो बहू होती है वो बोलती है कि मुझे आइसक्रीम चाहिए, स्ट्रॉबेरी केक चाहिए, फ्राइड चिकन चाहिए। कोई बोलता है मुझे बियर भी चाहिए और ग्रिल फ़िश भी चाहिए। और दादाजी बोलते हैं कि मुझे तो बहुत ही लंबा समय हो गया है स्पाइसी फ़ूड खाए हुए, तो मुझे स्पाइसी चिकन चाहिए और हॉट पॉट भी चाहिए और बॉइल्ड मीट भी चाहिए। अब दादी जी को फिर से याद आता है और दादी जी बोलती है मुझे केक चाहिए, फ्रेंच फ्राइज़ चाहिए। और बोलती है कि उनकी बहू बोलती है क्या मुझे और कुछ भी मिल सकता है क्या? और दूसरे उसका हस्बैंड बोलता है मुझे भी, और दादाजी भी बोलते हैं मुझे भी करके। और तभी ये बोलता है कि सब लोग रुक जाइए, रूरू जो है बहुत सारी डिशेस को नहीं भी जानता है और हो सकता है वो इतनी सारी डिशेस ना भी बना पाए और आप लोगों ने बहुत सारा ऑर्डर भी किया है तो थोड़ा इजी हो जाइए। अब क्या होता है, सब लोग इंतज़ार करने लगते हैं, दादा दादी और CEO के पेरेंट्स। अब जब टेबल पे चीज़ें देखते हैं तो बहुत सारा खाना उनका मनपसंद सजा होता है और ना सब लोग खाने पे टूट पड़ते हैं और ये कोशिश करता है कि सब लोग स्लो डाउन होके खाएँ और बोलता है कि क्यों ना हम खाते खाते बात करें करके, लेकिन किसके पास खाते खाते बात करने का टाइम है। कोई केक खा रहा है, कोई फ्राई चिकन खा रहा है, कोई स्पाइसी खा रहा है और ये लोग सब मरने के बाद ये सब चीज़ें खा रहे हैं क्योंकि मरने के बाद तो लोगों को खाना नहीं मिलता है, लेकिन रूरू के ड्रीम लैंड में ज़रूर खाना मिलता है। और तभी ही कुछ बोलने की कोशिश करता है, लेकिन CEO अपनी मुंडी हिला के बोलता है कि कोई फ़ायदा नहीं कुछ भी बोलने का। और तभी ये अपने CEO से बोलता है कि कितना समय हो गया है कि इन लोगों ने खाना नहीं खाया, ये इतने भूखे क्यों हैं और ये इतने हंगरी क्यों हैं।
और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि रूरू अपने मैजिक से सभी कुछ चीज़ें जो है आ, कर दे रहा है करके। और तभी CEO बोलता है कि मुझे लगता है बहुत लंबे समय से इन्होंने खाना नहीं खाया है करके। और मेरी ग्रैंड फादर ग्रैंड मदर और पेरेंट्स जो है अब जाके इनको ये सब खाना मिल रहा है। अब इन सब का खाना तो हो जाता है और ये लोग बहुत ज़ोर से डकार लेते हैं। और तभी इनकी दादी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और बोलती है मैं कभी भी इतनी हैप्पी नहीं थी और इतनी सेटिस्फाइड नहीं थी और ये बहुत ही टेस्टी था करके। और मुझे ऐसा लगा जैसे कि मैं रियल लाइफ में आ गई हूँ और ये एकदम वर्थ था इतने साल तक इंतज़ार करना करके। और ये उनकी दादी बहुत ही खुश होती है और बोलती है कि भाई ये सफ़र जो था यानी ये जो आज का पार्टी था वो बहुत ही मज़ेदार था, अच्छा था। और तभी दादाजी को दादाजी बोलते हैं कि मुझे लगा था कि तुम मेरा इंतज़ार कर रही हो करके, मुझे नहीं पता था कि तुम खाने का इंतज़ार कर रही हो करके। और तभी CEO बोलता है हाँ तुमने कहा था कि तुम ग्रैंडफादर का इंतज़ार कर रही हो। और ये बोलता है कि ऐसा नहीं है, उन्होंने ये कहा था कि वो वाकई में दादाजी का इंतज़ार कर रही है। और तभी जो दादी जी होती है बहुत खुश होती है और दोनों बच्चों को अपने गले लगा लेती है और बोलती है कि मैं आप दोनों से बहुत ही प्यार करती हूँ। तो रूरू बोलता है वेलकम करके। अब क्या होता है, दादाजी पीछे मुड़ के देखते हैं तो उनको वही फेरी व्हील्स दिखाई देता है और तभी वो पूछते हैं अपने बेटे से कि जिनयाओ तुमने कहा था कि हम लोग रूरू के ड्रीम्स के थ्रू यहाँ पर आए हैं, तो जब तुम उठोगे तो आ, क्या ये सब डिसअपियर यानी कि गायब हो जाएगा क्या और हम लोग कहाँ जाएंगे? तो ये बोलता है अरे ये बात तो हम लोगों ने सोची ही नहीं। तभी रूरू की आवाज़ आती है और रूरू बोलता है कि डोंट वरी ग्रैंडपा, ये रूरू की जगह है और रूरू जो है जब तक आसपास रहेगा तब तक ये जगह कभी भी डिसअपियर नहीं होगी करके। और जब बिग हेड जो है मेरा ब्रदर है तो आपका देख रेख जो है बिग हेड बिग हेड करेगा, तो आप लोग जो है रूरू के किंगडम में एंजॉय करो। और तभी रूरू पीछे मुड़ के देखता है और अपने भाई को बोलता है कि इन लोगों को जो भी चाहिए तुम्हें वो सब उन्हें देना पड़ेगा और तुम्हें इनको ट्रीट भी वेल करना पड़ेगा करके। ये बात सुन के दादा दादी और great grand father and mother बहुत खुश हो जाते हैं। तभी दादी को याद आता है कि वहाँ पर एक रोलर कोस्टर भी है, फेरी व्हील्स भी है और स्पिनिंग टी कप भी है और बम्पर कार्स भी है। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं कि इनकी जो सेकंड वाइफ है, दादाजी की जो सेकंड वाइफ है वो बहुत ज़्यादा शराब में पी रही होती है। और तभी उनका बेटा के बोलता है कि मॉम इतना ज़्यादा मत पियो करके। और ये बहुत ही बेवकूफ़ी वाली बात है कि हमारे फादर ने सारी चीज़ें जो है किसी और को दे दी और।
आपको उन्होंने डिवोर्स क्यों दे दिया करके और उन्होंने हमारे लिए कुछ भी क्यों छोड़ा करके। और तभी उनकी बड़ी बेटी बोलती है कि ऐसा नहीं था क्या कि आपका और पापा का रिलेशनशिप अच्छा था तो पापा ने ऐसा क्यों क्यों किया? क्या आपने पापा को अपसेट कर दिया था क्या? यदि ऐसा है तो आप जाके उनसे माफ़ी मांग लीजिए और उनसे उनको कन्विंस करके उनसे उनकी विल दोबारा लिख लिया लिखा लीजिए। तो इनकी माँ बोलती है गुड रिलेशनशिप तुम्हें ऐसा लगा था कि हमारा गुड रिलेशनशिप है। तो इनकी बड़ी बेटी बोलती है तो क्या ऐसा नहीं था? और आप तो कितने समय से लवर्स थे करके और आपको डैड ने काफ़ी प्यार भी किया था। और कि कितना रेयर है कि जो दूसरे आदमी होते हैं वो तो बाहर जाके दूसरी औरतों के साथ भी कुछ कुछ करते हैं, लेकिन हमारे डैड ने तो कभी ऐसा नहीं किया था। तो हो सकता है ना कि वो आपको वाकई में बहुत प्यार करते हो। और तभी उनकी मदर बोलती है कि नहीं, तुम्हारे पिता ने मुझे कभी प्यार नहीं किया और उन्होंने तब से मुझे प्यार नहीं किया जब से उनकी शादी हो गई थी। मतलब जो ग्रैंडफादर की शादी हुई थी, पहली शादी, उस औरत को ग्रैंडफादर प्यार करते थे। और तभी उनका बेटा बोलता है कि मॉम क्या पागलों जैसी बातें कर रही हो और ये तो बहुत नॉर्मल है बिग फैमिली में कि अरेंज मैरिजेस होती है। और डैड ने अपनी शादी के बाद किसी और को लवर भी नहीं रखा, तो आप किस बात पे अपसेट हैं करके। तो आ, उनकी माँ बताती है कि तुम्हारे डैड को गिल्ट था कि आ, पहले मैं उनकी गर्लफ्रेंड थी लेकिन वो मुझसे शादी नहीं कर पाई, इसलिए उन्होंने मेरे से शादी कर ली करके। और यदि मैं इतना उनके साथ स्कीमिंग नहीं करती और उनको ऐसे कोई दवाई ववाई मिला के नहीं पिलाती तो वो मुझे कभी भी छूते नहीं करके और, और तुम कभी भी पैदा नहीं होते फिर करके। और और यदि तुम कभी पैदा नहीं होते तो ये सब कुछ जो है कभी भी तुम्हें नहीं मिलता करके। तो आप उन्होंने जब ये ऐसा बोल रही होती है और बताती है कि हम लोग जब शादी हुए तो तुम्हारे फादर ने और जब तुम पैदा हो गए तो तुम्हारे फादर ने उसके बाद मुझे कभी भी हाथ नहीं लगाया और वो हमेशा प्योर रहना चाहते थे सिर्फ उस औरत के लिए जो उनकी प्यार है, मतलब अपनी फर्स्ट वाइफ के लिए। और क्या कहते हैं, मैंने हमेशा बहुत ज़्यादा कोशिश की उनके करीब आने की, पर वो मुझे कभी भी अपने करीब नहीं आने देते थे करके। और मैं जो उनकी पहली वाइफ है उससे बहुत ही ज़्यादा हेट करती थी और मैं CEO के फादर और CEO से भी हेट करती हूँ करके। और जो जो लोग उस औरत से रिलेटेड है मैं उन सबसे हेट करती हूँ और वो सब लोग मरना डिज़र्व करते हैं और उन सबको मर जाना चाहिए। ऐसा कह के उनकी माँ रोने लगती है और उनका बेटा और उनकी बड़ी बेटी अपनी माँ को देख लेते हैं, ऐसा करते हुए देखते रहते हैं। और उनकी बड़ी बेटी बोलती है कि हमें ऐसा, हमें क्या करना चाहिए, मुझे ऐसा नहीं लगा था कि चीज़ें इस तरह की आउटकम निकलेगा, क्या हमें जिन याओ को सब कुछ लेने देना चाहिए क्या। तो उनका भाई बोलता है तुम वरी मत करो, मेरे पास अभी भी टाइम है, डैड जब उठेंगे तो मैं उनसे बात करूँगा और मैं उनसे उनको एवरीडे विज़िट भी करूँगा और उनको ना मैं पटा के किसी भी तरह उनसे सबको सामान लेने की कोशिश करूँगा। और तब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं कि लोग आ रहे हैं करके और कोई पूछता है कि क्या आपके फादर उठ गए हैं, तभी कोई बोलता है कि grand master grand master Fang up करके बोलते हैं। यानी कि अभी इनके जो CEO का मतलब CEO के जो अंकल हैं वो और CEO की आंटी जो है वो आई है और सुन रहे हैं कि ग्रैंड मास्टर फैंग जो है अभी भी उठ नहीं पा रहे हैं करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि दादाजी की डेथ हो गई है और दादाजी की फ़ोटो को लगाया गया है। दादाजी कॉफिन बॉक्स में भी हैं, सब लोग उन्हें देखने आए हैं। काफ़ी लोग आते हैं और बोलते हैं कि आपके लॉस के लिए सॉरी करके, sorry your loss, sorry your loss. यहाँ फैंग फैमिली के सभी मेंबर होते हैं और वो एक दूसरे को सॉरी सॉरी कह रहे होते हैं। कई बाहर के भी लोग आते हैं, वो भी सॉरी बोलते हैं, तो CEO थैंक यू बोलता है। ये इन सबको देख रहा होता है और तभी रूरू बोलता है कि रीरी ये यहाँ पर कितना टाइम लगेगा, मुझे भूख लग रही है। तो ये बोलता है कि रूरू और बिगेर तुम लोग थोड़ा सा रुको, और थोड़ी देर में ये सब ख़त्म हो जाएगा। ये लोग दादाजी को गुड बाय कहने के लिए आए हैं और ये सेरेमनी जो है, ये जल्दी ख़त्म होगी, फिर उसके बाद हम लोग डिनर करने चलेंगे। आ, तभी ये जो है दादाजी की फ़ोटो को देखता है और मन में सोचता है कि मुझे जो है सैड लुक सैड लुक देना होगा और मुझे सैड होना चाहिए। लेकिन ये को और दादाजी कल रात की पार्टी में याद आ जाते हैं जो ड्रीम्स में थे कि दादाजी कैसे बियर पी रहे थे और बोल रहे थे कि यहाँ पर मरने के बाद ज़्यादा अच्छा लग रहा है, जब मैं ज़िंदा था तो बिल्कुल इतना अच्छा फील नहीं हो रहा था। अब मुझे काम करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे अपने हेल्थ का ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है और मैं सारा दिन पी सकता हूँ और खा सकता हूँ। और वो कैसे अपने बेटे के साथ में मिल के बियर पी रहे थे और चीयर्स कर रहे थे। और ये सीन याद आने के बाद ये को लगता है कि मैं कैसे सैड फील करूँ जब वहाँ सब लोग खुश है करके। तभी बोलता है कि मैं एक एक्टर हूँ तो ये मुझे यदि मैं सैड नहीं भी हूँ तो मुझे एटलीस्ट प्रिटेंड तो करना ही होगा। और ये एक ऐसा फेस बनाता है अजीब सा और सोचता है कि मैं सैड हूँ और मुझे रोना है। जिन याओ हमारे CEO ही को देखते हैं और बोल अपने मन में बोलते हैं कि तुम्हें इस तरीके से फेसेस बना के सैड दिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी CEO आता है और और हंसता है और तभी दूसरी तरफ से आंटी आती है और आंटी यी के कंधे पे हाथ रखती है। और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो छोटी आंटी है वो बोलती है कि यदि तुमको बहुत ही ज़्यादा टायर्डनेस फील हो रही है, तो तुम लोग हॉल में जाके रेस्ट करो। और जो छोटे बच्चे हैं वो कुछ अच्छे नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो ये बोलता है नहीं नहीं हम लोग ठीक हैं। और तभी आंटी जो है बोलती है कि मुझे भरोसा बिलीव नहीं हो रहा है कि हमारा जो बिग हेड है वो इतना बड़ा हो गया है, वो बहुत क्यूट दिख रहा है और मुझे पता नहीं है उससे मैं याद भी होंगी कि नहीं। यही छोटी आंटी हैं जिन्होंने बिग हेड को किडनैप किया हुआ था, मतलब अपने घर ले गई थी अपना बच्चा बना के। अब क्या होता है, बिग हेड का इंट्रोडक्शन ही कराता है कि बिग हेड ये जो है करके। तभी आंटी बोलती है कि मेरा नाम यूयान है, क्या तुम मुझे रिमेंबर कर रहे हो क्या कहते। तो छोटा बच्चा थोड़ी देर देखने लगता है और फिर हाथ जो आंटी देती है उनकी उंगली को पकड़ने लगता है और पकड़ के ना बहुत खुश होता है। और तभी आंटी बोलती है कि आंटी के मुंह से कुछ निकलता नहीं है और आंटी बस देखती रह जाती हैं। और तभी ये बोलता है कि ऐसा लगता है कि बिग हेड आपको पहचान गया। और आंटी बहुत खुश होती है, अपने हस्बैंड की तरफ देखती है और बोलती है कि कितना गुड बॉय है, तुम जल्दी से बड़े होना, अपना ध्यान रखना। और बिग हेड जो है बड़ा होकर काफ़ी हैंडसम लगेगा। और जो जिनयाओ है ना वो मॉर्निंग से बिज़ी है, मैं जाके उसे हेल्प करती हूँ और इन मैं उनको बाहर भेजने के बाद आऊँगी करके। तो ये बोलता है thank you. तभी ये के पास CEO आता है और दोनों बच्चों को दोनों लोग अपने अपने गोदी में लेके बैठते हैं और ये पूछता है कि तुम ठीक हो? तो CEO बोलता है हाँ मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ तुम कैसे हो और बच्चे कैसे हैं, क्या तुम लोगों को यहाँ पर थोड़ी देर और रहना है करके क्या या कुछ चाहिए क्या कहते। तो ये बताता है कि नहीं नहीं कुछ भी नहीं चाहिए, रूरू और बिग हेड जो है वो बहुत वेल बिहेव्ड बच्चे हैं। ये सुन के, अपनी तारीफ़ सुन के दोनों की नाक एकदम ऊपर हो जाती है। अब यहाँ पर दिखाते हैं कि लोग बोल रहे हैं कि हम लोग यहाँ पर चेयरमैन फैंग की मेमोरी के लिए आए हैं करके, और चेयरमैन जो है इस टाइम पे बॉर्न हुए थे और वो ऐसे थे, उन्होंने बहुत अपना कंट्रीब्यूशन दिया है फैमिली में और वो हमारे फैमिली का प्राइड थे और वो बहुत डिकेड से हमारे एंटरप्राइज में मतलब कुछ थे करके, बड़े बड़े पोजीशन पे थे और इसीलिए हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स को लास्ट विजिट देने आए हैं करके। तभी ये बोलता है आ, क्या तुम अपने ग्रैंड पेरेंट्स को जाके कुछ प्रेजेंट देना चाहते हो क्या CEO को? तो CEO बोलता है ओके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि कैसे हमारी जो दादी जी हैं, हमारी रियल दादी जी, वो बोल रही हैं कि मैंने तो बहुत समय से अपने स्किन का केयर नहीं किया है जब से मैं मर गई हूँ, और मुझे तो पता भी नहीं है कि मॉडर्न ज़माने में स्किन केयर के कौन-कौन से प्रोडक्ट्स आते हैं, और मुझे लगता है कि मेरे ना ग्रेट ग्रैंडसन जो है मेरे लिए सारे स्किन प्रोडक्ट्स खरीद के लाएगा और मुझे सारे स्किन प्रोडक्ट्स ट्राई भी करने हैं।
और ना भूलना मत मेरे लिए ये वाला क्रीम भी लेके आना। और तभी ना दादाजी दूसरी तरफ गा रहे होते हैं और बोलते हैं मुझे तो वर्ल्ड कप देखना है और यदि वो ब्रॉडकास्ट लाइव होगा तो और भी ज़्यादा अच्छा है और मुझे पीनट्स चाहिए, बियर चाहिए, ड्रिंक्स चाहिए और ऐसा करके ना गाते रहते हैं। दूसरी तरफ उनकी जो बहू होती है वो बोलती है मुझे ना कुछ नए कपड़े चाहिए, पर्स चाहिए और जूते भी चाहिए, मैं तो इन कपड़ों को एक दस साल से पहने हुए घूम रही हूँ और ये अब अच्छे नहीं लग रहे हैं करके। तो उसका हस्बैंड बोलता है कि हनी ऐसा नहीं है, तुम अभी भी बहुत अच्छा स्मेल करती हो। और तभी CEO के फादर बोलते हैं कि मुझे तो लेटेस्ट गेम चाहिए और मुझे तो मॉडलिंग फिगर भी चाहिए करके। अब क्या होता है, ये बोलता है कि हम इतनी सारी चीज़ों की लिस्ट बना रहे हैं, पेपर ख़त्म ही नहीं होता और ये तो बहुत अजीब लग रहा है। तो क्या होता है, तभी इनकी दादी बोलती है कि कोई भी चीप इमिटेशन मत लेके आना, सब रियल थिंग्स लेके आना। तो इनकी बहू बोलती है एग्जैक्टली वैसे ही करके आना। और जो ये चीप थिंग्स होती है ना वो बहुत ही लोगों को फूल भी बनाते हैं चीप चीज़ें बेच के। तो फिर बोलती है कि मुझे ना रूरू और बिग हेड का धन्यवाद करना चाहिए क्योंकि उन लोगों ने ना वैसे का वैसे ही सब कुछ करके दिया जैसा एक रियल लाइफ में होता है करके। और तभी ये बोलता है कि जब फ्यूनरल ख़त्म हो जाएगा तो हम ये सारी चीज़ों का लिस्ट बना के ले जा रहे हैं और फिर ख़रीदेंगे और रूरू और बिग हेड को के ड्रीम्स में जाके उनको ये दे देंगे। तो तभी कोई आता है बोलता है मैडम मैडम करके आप अंदर नहीं आ सकती हैं करके। और क्या है ग्रैंड मास्टर ने पहले ही क्लियर कर दिया कि आप उनके फ्यूनरल में जो हो अलाउड नहीं नहीं हो करके। और तभी CEO बोलता है कि तुम बच्चों को संभालो, मैं जाके देखता हूँ कि क्या हो रहा है। अब क्या दिखाते हैं कि जो हमारे दादाजी हैं उनकी दूसरी वाइफ आ गई है और बोलती है कि मुझे अंदर आने दो, लेकिन कोई भी उन्हें आने नहीं देता है। और बोलती है कि मैं उनकी वाइफ हूँ, तुम कैसे मुझे उसके फ्यूनरल को अटेंड करने नहीं देख सकते हो। और तभी कोई बोलता है कि आप आउट ऑफ लाइन हैं, आप उनकी एक्स वाइफ है, चेयरमैन को अब आपको डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है। तो इनकी जो सेकंड स्टेप दादी होती है, मतलब सेकंड वाइफ दादा की, वो बोलती है कि मैं नहीं जा रही हूँ, कैसे मेरा पति मेरे साथ इतना क्रूएल हो सकता है और तुम मुझे मेरे हस्बैंड को आखिरी बार भी नहीं देखने दे रहे हो और मैं अभी तक उनके दुख से बाहर भी नहीं आई हूँ, तुम मेरे साथ ऐसा कर कैसे कर सकते हो। और तभी वो वहाँ पर बैठ के रोने लगती है और ड्रामा करने लगती है। लोग सोचते हैं कि क्या हो रहा है क्या हो रहा है और बोलते हैं ये मैडम फैंग है और कोई बोलता है कि मुझे तो लगा था इनको डिवोर्स मिल गया है और इस एज में ये सब करना। तभी ना CEO आता है और बोलता है आप यहाँ से चली जाइए, ग्रैंडफादर जो है आपको देखना नहीं चाहते। तो ना इनकी जो ग्रैंड मदर है, सेकंड ग्रैंड मदर, वो बोलती है ये तुम थे, ये तुम थे जिसकी वजह से ये सब हुआ है, तुमने ये सब किया है, ये सब तुम्हारा किया धरा है।
क्या होता है, बहन और भाई एक दूसरे को देखते हैं और बोलते हैं क्या तुमने ऐसा किया और ये जो है जिनयाओ का किया दिया धरा है और माँ मॉम भी यहाँ पर आ गई है। और तो इनकी बे, बड़ी बेटी और जो बेटा है वो बोलता है मॉम आप यहाँ क्या कर रही हो, मॉम आप उठ के खड़ी हो जाओ।
और ये आप क्या कर रही हो करके ग्रैंड मदर की जो हेल्थ है वो पुअर है और ग्रैंड फादर से वो लास्ट टाइम मिल नहीं पा रही है। और तो जिनयाओ तुम कैसे मेरी माँ को घर के बाहर निकाल सकते हो? तुम क्या ह्यूमन भी हो कि नहीं हो? और तभी इनकी बड़ी बेटी बोलती है कि इतना भी इनफ नहीं था कि, कि तुमने पूरे घर की जायदाद वगैरह सब ले ली और अब तुम आ, मेरी माँ को ऐसे घर से बाहर निकाल रहे हो। तो इनकी माँ ड्रामा करती है बोलती है आ, उसको पुश मत करो और क्या कहते हैं जो मेरे हस्बैंड है वो अपने सी मतलब CEO के लिए बहुत ही ज़्यादा सॉरी फील करते थे इसलिए उसने सब कुछ इसको दे दिया कह दे दिया है करके। और तभी लोग गॉसिप करने लगते हैं कि देखो ये अपनी स्टेप स्टेप ग्रैंड मदर को कैसे घर से बाहर निकाल रहा है, वो ऐसे कैसे कर सकता है, सारी प्रॉपर्टी ले ली और अब इसको बाहर निकाल रहा है, ये तो बहुत क्रूएल है करके। अब ये दूसरी तरफ़ देखता है और सोचता है कि ये लोग कैसे यहाँ पर ग्रैंड फादर के फ्यूनरल में सीन क्रिएट कर सकते हैं, इन लोगों को कुछ भी आइडिया नहीं कि क्या चल रहा है और ये ऐसे र्यूमर्स फैलाएँगे तो CEO की रेपुटेशन पे गलत असर पड़ेगा। और तभी इनके इन जो अंकल बोलते हैं कि मुझे नहीं पता कि तुमने कैसे ट्रिक किया कि दादाजी ने मतलब फादर ने तुमको सारी चीज़ें दे दी। और अब ये सीक्रेट नहीं रह गया है तो तुम कुछ भी कर नहीं सकते हो करके। तो ये ये सब देखता है, उसे बहुत ही अजीब लगता है और सोचता है कि उसे क्या करना चाहिए। तो वो रूरू को उठाता है, बोलता है उठो उठो, हमको डिनर के लिए जाना है। तभी रूरू उठता है और वो ये बोलता है कि रूरू क्या तुम मुझे ग्रैंडपा के पास ले जा सकते हो इस वक्त, मुझे बहुत ही इम्पोर्टेंट बात रूरू क्या तुम मुझे अभी ग्रैंडफादर के पास ले जा सकते हो, मुझे उनसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात डिस्कस कर डिस्कस करनी है। तो रूरू बोलता है इंपॉर्टेंट बात, तो ये बोलता है हाँ फैंग फैंग जो है वो ट्रबल में है और एनिमीज़ ने उसको सराउंड कर लिया है, तो मुझे दादाजी दादाजी से जाके पूछना है करके। और तो रूरू बोलता है ठीक है हम CEO को हेल्प करते हैं। तो हमारा ये बैठे बैठे बच्चों के साथ सो जाता है और ना ड्रीम लैंड में पहुंचता है और दादाजी वहाँ पर बियर पी रहे होते हैं, मज़े कर रहे होते हैं। तभी चिल्ला के बोलता है कि दादाजी बहुत ही बैड न्यूज़ है, हेल्प करो। दादाजी के मुँह से बियर पूरी मुँह के बाहर निकल जाती है और वो पूछते हैं कि ये क्या हुआ। तो ये बताता है कि आपकी एक्स वाइफ जो है वो आपके फ्यूनरल पे आई है और यहाँ पर आके तमाशा कर रही है, आपकी बड़ा बेटा बड़ी डॉटर भी वहाँ वहाँ पर तमाशे कर रहे हैं और रूमर्स फैला रहे हैं कि जिन याओ ने उन्हें फोर्सफुली घर से निकाल दिया है और इस और सारा क्या कहते हैं अपने प्रॉपर्टी को भी चुरा लिया है करके।
और वो बहुत नाटक कर रही है और बोल रही है कि वो ट्रबल भी करेगी। तो CEO के पापा बोलते हैं कि वो ऐसा इसलिए कर रही है क्योंकि वो जानती है कि CEO जो है फोर्सफुली उसको किसी के भी सामने लोगों के निकालेगा नहीं और फिर उसको लोगों की बातें सुननी पड़ेगी और उसको प्रॉपर्टी देना पड़ेगा करके। और यदि ऐसे ही तभी उनकी माँ बोलती है कि यदि र्यूमर्स ऐसे ही चलेगी तो जिनियाओ की रिपुटेशन ख़राब हो जाएगी। और तभी दादाजी बोलते हैं कि उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी डेथ के बाद भी ऐसा करने की। आ, तो ये पूछता है कुछ हेल्प करने के लिए है क्या, तो आप मुझे बताइए, मुझे बच्चों को देखना है, मैं कुछ खास ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकता करके। और तभी दिखाते हैं कि उनकी बड़ी बहन जो है वो बोलती है कि युवान अपनी छोटी बहन को बोलती है कि मुझे पता है कि तुम दादा डैड की स्टडी में गई थी तो उन्होंने क्या कहा, तुम्हें क्या ऑफ़र किया है, क्या एक्सचेंज में ऑफ़र किया है करके। और जो डैड हैं वो तो हमेशा से भोले भाले थे, तुमने पक्का उन्हें कुछ टेम्पटेशन दिया होगा, मैनिपुलेट किया होगा और कुछ ना कुछ तुमने उनके हाथ से ले लिया होगा, उनके शेयर भी ले लिए होंगे और अब तुम हमको किक करना चाह रही हो। तो उनकी छोटी बहन बोलती है कि तुम अपना नॉनसेंस मत करो, डैड ने मुझे सिर्फ एडवाइस दी कि जो मेरा है मुझे बस वही लेना चाहिए और जो मेरा नहीं है उसके पीछे मुझे नहीं भागना चाहिए और तुम जो हो गलत बात पे जा रही हो करके तुम्हें भी ठीक व्यवहार करना चाहिए। तो इनकी जो CEO की जो दादी है, रियल दादी, वो अपने ड्रीम लैंड में ही बोलती है कि आ, लगता है इन लोगों का दिमाग ख़राब हो गया है, इनके पास कुछ भी नहीं है और और ये जो है एकदम वाइल्ड डॉग्स की तरह कुछ भी बकते जा रहे हैं। तो दादाजी एडवाइस देते हैं ये को कि काम करो, तुम जाओ पुलिस को जाके कॉल करो। तो ये बोलता है लेकिन आपका फ्यूनरल है। तो दादाजी बोलते वैसे भी तो उन्होंने आके फ्यूनरल को ख़राब ही कर दिया है, तो एक काम करो तुम जाके पुलिस को ही कॉल कर लो करके। और मैंने अपने लॉयर को भी बता दिया है कि पुलिस रिपोर्ट कल होनी चाहिए थी, लेकिन अब चूँकि इन्होंने आज ही इतना सब कुछ ड्रामा कर दिया है तो आज ही बुलाओ, आज ही ये मैटर सेटल डाउन कर दो। अब दादाजी, दादी जी और CEO के माता पिता सभी को बोलते हैं ठीक है तुम जल्दी जाओ जल्दी जाओ और पुलिस को बुलाओ। अब क्या होता है, ये वापस रियल वर्ल्ड में आ जाता है और फ़ोन लगाता है और बोलता है फ़ोन दिखा के इनफ, सब लोग रुक जाओ, मैंने पुलिस को फ़ोन कर दिया है, पुलिस यहाँ आती होगी। और बोलता है कि मिस्टर जैंग आपने सारे मटेरियल्स का, का एविडेंस वगैरह निकाल लिए हैं कि नहीं, मुझे यहाँ पर रिपोर्ट करनी है एक ओल्ड वुमेन के बारे में और ये केस मर्डर से रिलेटेड है।
दूसरी तरफ दिखाते हैं कि ये बोलता है कि मैं एक ये बुढ़ी औरत को मर्डर के चार्ज के लिए प्रिपेयर कर चुका हूँ करके। अब दिखाते हैं कि सब लोग फ्यूनरल में बात कर रहे हैं, मर्डर मर्डर, ये यंग मैन क्या बात कर रहा है, मैडम फैंग ने किसको मार दिया है, ये कैसे हो सकता है। और तभी लोग बोलते हैं ऐसा नहीं लगता कि ये एक फैमिलियर मतलब देखा दिखाया आदमी लग रहा है। फिर कोई बोलता है ये ना एक सेलिब्रिटी है और मैंने इसे टीवी पे देखा था और ये ही फैमिली का मेंबर है। तभी CEO आके बोलता है कि तुम ये क्या कर रहे हो, तो ये बताता है कि मैंने ग्रैंडफादर से बात की है, उन्होंने मुझे ये करने के लिए कहा है। अब।
उन्होंने कहा है कि दूसरे लोग बात करते हैं कि यी ने कहा है कि मैडम फैंग ने किसी का मदद करा है, क्या वो किसको मार सकती है, कितनी स्केरी है। और वो कह रहा है कि वो पुलिस को सब बता देगा और पुलिस के पास एविडेंस भी है और उसने सच में किसी को मारा है तो ये तो वहाँ जाएगी, प्रिजन में जाएगी। अब क्या होता है, दोनों बच्चे अपनी माँ को संभालते हैं, बोलते हैं मॉम मॉम क्या आप ठीक हो करके। उनकी बड़ी बेटी बोलती है कि मॉम आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं और जैंग आपके पास हैं। और तभी इनकी माँ मन में सोचती है कि मैं कुछ डरी भी नहीं हो सकता है ये इनका ट्रिक है, मुझे काम डाउन हो जाना चाहिए। हुआरिन तो मर गया है, मतलब कि दादाजी तो मर गए हैं और उसने मुझे इतने सालों तक प्रोटेक्ट किया है, उसके पास कोई एविडेंस होगा भी तो वो काफ़ी समय पहले ही उसने डिस्ट्रॉय कर दिया होगा, किसी को नहीं पता चलेगा। और इसके अलावा एक्सुरान को तो मरे हुए बीस साल हो गए, यानी CEO के फादर को मरे हुए बीस साल हो गए, तो CEO के फादर को मैंने मरवाया था, ये बात किसी को भी नहीं पता चलेगी। और ये केस तो वैसे भी क्लोज़ हो गया था और ये मेरा कुछ भी नहीं कर सकता है। तो CEO बोलता है कि लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आज की इस चीज़ के लिए सॉरी, हमारा ये फैमिली मैटर है और ग्रैंडफादर ने मरने से पहले जो कहा था वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, लेकिन अभी तक मैं लो प्रोफाइल बन के चल रहा था, पर मुझे नहीं पता था कि ये औरत यहाँ आएगी और सीन क्रिएट करेगी। तो मैं आप लोगों को फ्यू पॉइंट्स जो हैं क्लियर कर देना चाह रहा हूँ। पहले तो मेरे ग्रैंडफादर ने अपना विल जो है अपने ठीक दिमाग की हालत में लिखा था और मरने से पहले लिखा था, जो कि लीगली नोटराइज है। और उन्होंने ये सही कहा है, हमारे फैमिली के बारे में जो भी एसेट वैसेट है, जो भी विल में लिखा है वो सब सही कहा गया है। और वो बिल्कुल फ्री थे, उनको जैसे उनको और जिसको उनको देना था उन्होंने उसको दिया है। अब वो चाहे चिल्ड्रन करें या किसी को भी, जो भी फैमिली का होगा मेंबर, उसको उनकी प्रॉपर्टी मिलेगी। और तभी बोलता है कि यदि मेरे अंकल आंटी को कोई डाउट है तो वो लोग जाएं और लॉयर से मिले, तो इन तीनों का मुँह खुला रहता है। और इनकी बड़ी आंटी बोलती है कि चिनियाओ, और तभी CEO बोलता है कि सेकंड मेरे ग्रैंडफादर ने इस औरत को मरने से पहले ही डिवोर्स दे दिया था, तो डिवोर्स दे दिया था, तो ये जो मैरिज है वो डिज़ोल्व हो चुकी है और तो मैं उसको अपने यहाँ से बाहर नहीं निकाल रहा हूँ, बस ये फैंग फैमिली की मेंबर नहीं है और अब इसका हमारे से कुछ लेना देना नहीं है। और थर्ड ये है कि आप लोगों को याद होगा कि ये वाला प्रोजेक्ट हुआ था जिसमें आपको धारी हो गई थी और वहाँ झगड़ा हुआ था, तो मुझे ये रिकॉल करने की ज़रूरत नहीं है कि ये किस किसके द्वारा हुआ था और किसको ओवरसीज़ भेजा गया था। क्या मुझे ये एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है क्या अंकल? तो अंकल का चेहरा एकदम उतर जाता है और बोलते हैं कि लास्ट में जो एक्यूशन लगा है मर्डर करने का, वो उसके कंसर्न में मैं बता दूं कि आ, मेरे फादर का डेथ हो गया था और मेरे ग्रैंडफादर के पास मेरे फादर के फेटल कार एक्सीडेंट का एविडेंस है करके, और उस टाइम पे जब हम पता लगा रहे थे तब क्या था, कोई प्रूफ नहीं था, लेकिन अब है। और ऐसा माना जाता है कि जो ये बुढ़ी औरत है यही प्राइम सस्पेक्ट है करके। और ऐसे ही एक एक्सीडेंट मेरा भी कुछ साल पहले हुआ और हमें लगता है कि मेरे एक्सीडेंट में भी इसी बुढ़ी औरत का लेना देना है करके। तो CEO सारी बातें क्लियर करता है और बोलता है कि इतने सालों से मैं वेट कर रहा था कि ट्रुथ बाहर आएगा और मुझे जस्टिस चाहिए। तो आप लोग चाहे भरोसा करें हमारे मैटर में या ना करें और हमारे फैमिली फैमिली अफेयर्स के बारे में सोचें या ना सोचें, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जब तक कि आ, आ, कोई रिज़ल्ट नहीं निकलता, मतलब पुलिस आके कार्रवाई नहीं करती है, तब तक आप लोग जो है किसी भी कंक्लूजन पे मत पहुंचिए। और यहाँ आने के लिए धन्यवाद और मेरा ग्रैंडफादर का फ्यूनरल अटेंड करने के लिए धन्यवाद। दूसरी तरफ दिखाते हैं कि CEO बच्चे और ये जो है अपने घर चले गए हैं और वहाँ CEO बोलते हैं कि तुमने आज बहुत मेहनत की और तुमने रूरू और बिग हेड को भी संभाला और आगे से मैं संभालूंगा। तो ये बोलता है कि क्या तुम श्योर हो कि तुम इन लोगों का ध्यान रख पाओगे, क्या तुम भूल गए हो कि हमारे पास एक डबल टाइम भी है करके CEO बोलता है। और मैं जो है रा, रात में काम कर लूँगा और हम ड्रीम्स में भी मिलेंगे। और इसके अलावा जो ग्रैंडपा हैं वो रूरू के किंगडम में हैं और ये जब उनको बहुत सारा फ़न करने में मज़ा हो जाएगा तो मैं उनको बोलूँगा कि वो फैन ग्रुप के मैटर्स को हैंडल करे। और जब चूँकि वो, वो मर गए हैं तो उन्हें रेस्ट और स्लीप करने का तो कोई ज़रूरत है नहीं और वो बारह घंटे दिन के काम कर सकते हैं और बारह घंटे वो अपना गेम्स खेल सकते हैं। तो ये वर्क के लिए बिल्कुल ही परफेक्ट है। और तभी ना ये को एकदम शॉक हो जाता है और वो बोल अपने मन में सोचता है कि ये CEO कितना हार्टलेस आदमी है। जो पुअर ग्रैंडफादर जो हैं अब वो मर चुके हैं, उसके बाद भी उनको कंपनी का बर्डन उठाना पड़ेगा। और उन, चाहे वो ज़िंदा रहें चाहे वो मरे रहें, उन्हें फिर भी कंपनी के लिए काम करना पड़ेगा। आ, मुझे एकदम से उनके लिए सॉरी फील हो रहा है। और तभी CEO के ना छोटे से डेविल वाले कान भी उगाते हैं और CEO बोलता है कि इसके अलावा मेरे फादर भी तो हैं, वो फेमस थे अपनी पढ़ाई लिखाई में, अपनी यूनिवर्सिटी में, और मैं मुझे पूरी उम्मीद है कि वो भी बिज़नेस से फैमिलियर होंगे, तो वो ग्रैंडफादर को जो है हेल्प कर सकते हैं। और वैसे भी वो तो नेक्स्ट फैमिली के सक्सेसर बनने वाले थे, तो ये सही रहेगा। ऐसा करके वो यी का हाथ पकड़ता है और बोलता है तो इन लोगों को ये सब हैंडल करने दो और इन इसके साथ ही क्या होगा कि मुझे तुम्हारे साथ ज़्यादा टाइम गुजारने के लिए मिलेगा करके। अब ये अपने मन में सोचता है कि क्या मुझे इन लोगों को thank you कहना चाहिए क्या। हाँ, और तभी दूसरी तरफ दिखाते हैं कि दादाजी को ना कुछ ऐसा लगता है जैसे उनकी पूरी पीठ ठंडी सी पड़ गई हो और वो अपने बेटे से कहते हैं कि एक्सुरान तुम्हें लगता है क्या कि कुछ एकदम से ठंडा सा हो गया है, चिल्स हो गया है। तो उनका बेटा बोलता है हाँ मुझे भी ऐसा लग रहा है। एक्चुअली ये सब जो बातें वो कर रहे होते हैं ई और CEO, और एक अंदाज़ा सा जैसे कि ग्रैंडफादर को लग जाता है कि अब उनका बुरा टाइम आने वाला है करके।
अब क्या होता है, रात हो जाती है, मून वून निकल आता है, डक्स होती हैं और जो हमारा ही है वो खेल के मूड में होता है और वो जो हमारा लिक्विड सोप होता है वो यी के मुंह पे दे के मारता है और एक एक बार यी के मुंह पे, एक बार CEO के मुंह पे, अब दोनों के मुंह पे लिक्विड सोप लग जाता है। और बोल तभी CEO बोलता है कि तुम्हारे प्लेट में वैसे भी बहुत ज़्यादा था, मैं तुम्हें हेल्प कर देता हूँ। तो वो हाँ बोलता है। अब क्या होता है, ये सजेस्ट करता है कि हमें रूरू के ड्रीम में चलना चाहिए और ग्रैंडफादर को जो पुलिस केस हमने दर्ज किया उसके बारे में खबर देनी चाहिए। तो CEO बोलता है ओके। ये दोनों बच्चों को नहला रहे होते हैं और तभी CEO सोचता है कि मुझे क्या कहते हैं ग्रैंडपा को कुछ काम देना चाहिए और इन सब चीज़ें सॉर्टेड आउट करनी चाहिए करके। तभी यही बोलता है कि तुमने सही प्रेडिक्ट किया था करके कि वो जो औरत है, मतलब इनकी जो दादाजी की सेकंड वाइफ है, वो पुलिस वुलिस के नाम से बीमार होने का ढोंग करेगी और फिर उसको वहाँ से ले जाना मुश्किल हो जाएगा करके। तो तुम्हारे अंकल ने इस का बहुत ही यूज़ किया और उन्होंने फेक मेडिकल रिकॉर्ड्स बना लिए और अब क्या है वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाएगी। और क्या कहते हैं CEO बोलता है लेकिन वो कितनी भी कोशिश करो उसे जेल तो जाना ही पड़ेगा करके। तो यही बोलता है कि हाँ लेकिन तुम्हारी आंट और अंकल जो है बहुत ही प्रॉब्लमेटिक हैं, ये लोग अपनी हरकतों से बाज क्यों नहीं आ जाते। अब बिग हेड मुस्कुरा रहा होता है और ये बिग हेड को नहला रहा होता है और बोलता है कि तुम्हारी जो दादाजी की सेकंड वाइफ थी उसने क्राइम किया है और सारे बच्चे भी जानते हैं कि ये गलत है, तो इनको पनिशमेंट तो मिलना ही चाहिए और इन्होंने इतने साल तक अपने को मतलब इतना एंजॉय किया है, अब उनको जितना एंजॉय किया है गलत तरीके से उसका प्राइस तो देना ही पड़ेगा। तो CEO बोलते हैं हाँ तुम सही कह रहे हो, इवन बच्चों को भी ये बात पता है। तो क्या होता है CEO रूरू और ये एक जगह पे आते हैं जहाँ पर पेपर्स ही पेपर्स का बहुत ज़्यादा ढेर लगा होता है और रूरू बोलता है, CEO बोलते हैं कि रूरू एंड बिग हेड तुमको ना ये पेपर्स को छूना पड़ेगा और इससे फैमिलियर होना पड़ेगा और बाद में तुम्हें ये सारे लेटर्स जो हैं ग्रैंडफादर को देना चाहिए, देना पड़ेंगे। तो रूरू बोलता है कि ये कितना सारा है और बिग हेड भी सोचता है कि ये तो बहुत सारा है। तो CEO बोलता है कि तुम्हारे जो ग्रेट ग्रैंड पा एंड ग्रैंड पा हैं वो सारा दिन खाना खाते हैं और गेम्स खेलते रहते हैं तुम्हारे किंगडम में, तो उनको अब कुछ पढ़ाई भी करनी पड़ेगी। अब दिखाते हैं कि कैसे ग्रेट ग्रैंड फादर और ग्रेट ग्रैंड फादर का जो बेटा है मतलब इनके दादाजी, कैसे यहाँ मस्ती और चिल कर रहे हैं एकदम।
CEO बोलता है कि लोगों को पढ़ाई करनी चाहिए, तुम लोग भी तो रोज़ पढ़ते हो है ना रूरू और ये और मैं जो है काम भी करते, काम करने के बाद हम भी पढ़ाई करते हैं, तो इसी तरीके से उन लोगों को भी पढ़ाई करनी चाहिए और इस तरीके से यदि वो रूरू के किंगडम में पढ़ाई करेंगे तो कितना अच्छा होगा। तो ये अपने मन में सोचता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही नहीं बोल रहे हो क्या। और तभी क्या कहते हैं रूरू बोलता है हाँ रूरू तो बहुत पढ़ाई करता है, एवरीडे करता है और ग्रैंड फादर को भी एवरीडे पढ़ाई करनी चाहिए। अब क्या होता है वो सारे पेपर्स को छूता है और उसके से परिचित हो जाता है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि दादाजी को सारे पेपर्स जो है कंपनी के वो डिलीवर कर दिए गए हैं और दादाजी बोलते हैं कि मुझे अब यहाँ पर ये इस जगह में अच्छा नहीं लग रहा, क्योंकि अब मरने के बाद भी उन्हें यहाँ पर काम करना पड़ रहा है तो कैसे अच्छा लगेगा। तभी ना दादी जी आती हैं और दादाजी के सिर के ऊपर एक टपली दे देती है और बोलती है कि ये टाइम आ गया है कि तुम नहीं, दादाजी बोलते हैं कि मुझे लगता है हमें यहाँ से जाना चाहिए। तो दादी जी टपली लेके बोलती है कि जल्दी जल्दी काम करो, फालतू की बात मत करो, जिन राव का जो कैरियर है अभी भी तो ठीक से चला है और उसको लड़कों को भी देखना पड़ता है, मतलब उसके बच्चों को, और वो कितना लविंग है करके, तो तुमको उसको हेल्प करना चाहिए एज ए ग्रैंड फादर, उसका बर्डन शेयर करना चाहिए और तो ये सारी चीज़ें अपनी बकवास बंद करो और काम करो। अब ग्रैंड फादर क्या बोल सकते हैं ग्रैंड मदर के आगे, तो वो ओके बोल देते हैं। और तभी वो अपने लड़के की तरफ आती है, यानी हमारे CEO के फादर की तरफ बोलती है तुम भी अपने आप को देखो, तुमने 20 साल से छुट्टी ले रखी है, हॉलीडे पे हो और तुमने बहुत टाइम अपना ऐसे ही बिताया है, तो अब तुम्हें यहाँ पर मदद करनी पड़ेगी CEO की। मतलब CEO के जो फादर हैं वो 20 साल से मरे हुए थे, तो अब 20 साल का पेमेंट करना पड़ेगा। और बोलती है कि अपना काम अच्छे से करो और जब तक ख़त्म नहीं होता ना तब तक तुम गेम्स खेलने के बारे में सोचना भी मत। तो जो उनका बेटा है वो बोलता है यस मैम। तो जो उनकी दादी है वो बड़ी खुश हो जाती है और वो अपनी बहू को बुलाती है कि एक्सिया चलो चलो चल के हम चाय पीते हैं और ये जो केक है बहुत ही अच्छा है, रूरू और बिग हेड ने इसको हमारे लिए स्पेशली प्रिपेयर किया है करके, और तुम इसको खाओ। और तो जो इनकी बहू है वो बोलती है थैंक यू मॉम। तो क्या है बेसिकली दादा और हस्बैंड जो है वो तो काम में बिज़ी हैं, उनको काम में लगा रखा है, लेकिन दादी और हस्बैंड की जो वाइफ है वो बड़े मज़े कर रहे हैं। ये देखते हैं दादा और हस्बैंड और उनको बड़ा दुख फील होता है। दूसरी तरफ दिखाते हैं कि बादलों में CEO और यी लेटा हुआ है और रूरू इधर उधर उड़ रहा है और जो हमारे दादाजी हैं और CEO के पापा हैं वो सबको एंजॉय करते हुए देखते हैं और उनका मूड एकदम ख़राब हो जाता है। और तो CEO बोलता है जब भी तुम कहीं जाते हो तो आजकल रिपोर्टर्स तुम्हें घेर लेते हैं, क्या तुम अपने आप को एंजॉय कर रहे हो? तो ये बताता है आ, कि कैसे एंजॉय कर सकता हूँ जब इतने सारे लोग तुम पे को घेरे रहे हैं तो, और इतनी सारी नज़रें तुमको देख रही हो तो। और वहाँ पर यहाँ पर दिखाते हैं कि हमारे दादाजी और CEO के पापा अभी भी काम में लगे हैं और उनके ऊपर जो है सब लोग रूरू के किंगडम में work hard and work steady daily का नारा लगने लग गया है। अब दूसरी तरफ़ दिखाते हैं कि दादी जी जेल में पहुँच गई है, वहाँ पर जो भी खाना आता है वो उन्हें फेंक देती है और बोलती है, ये क्या है? तुम ये सब मुझे दे रहे हो खाने के लिए, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे ऐसा खाना देने की? तो जो वार्डन होती है वो बोलती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई खाना वेस्ट करने की? और तुम एक बूढ़ी औरत हो, डिटेंशन सेंटर में हो तो हम तुमको स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहे हैं, फिर भी तुम ऐसे बिहेव कर रही हो और, और तुम कैसे अनग्रेटफुल हो सकती हो। तो दादी जी खाने पे पैर मारती हैं और बोलती है, ये तुम इसे खाना बेस्ट खाना कहती हो, ये खाना तो सुअर भी नहीं खाएँगे, और तुम अपने सुपीरियर को यहाँ लेके आओ, मुझे उनसे बात करनी है, मैं एक चेयरमैन की वाइफ हूँ और मेरा जो बेटा है वो फैंग ग्रुप का मालिक है, तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे ऐसा ट्रीट करने की, तुमको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी करके। तो अटेंडेंट बोलती है कि आप जो है ना चुप रहिए, तुम अपने आप को समझती क्या हो, तुम डिटेंशन सेंटर में हो, तुम यहाँ पर ट्रबल मंगा कर रही हो करके, तुम वाकई में अपने आप को कुछ बहुत बड़ा सोच रही हो, तो मुझे बहुत खुशी होगी कि तुम यहाँ पर ज़्यादा समय तक रहो। और तभी दादी जी ना गुस्सा होती है, ना स्टेप दादी गुस्सा होती है और बोलती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ऐसा बात करने के लिए, मैं तुमको यहाँ से फायर करवा दूँगी करके। और तभी अटेंडेंट बोलती है, तुम अच्छा तो तुम ये कहना चाहती थी, तुमने अपने को कभी आईने में देखा है कि तुम कितने रूडली बात।
वार्डन कहती है कि मैं भी तो वही कहना चाहती हूँ, अपने आप को जाके आईने में देखो कि तुम कितनी रूड हो। तुम बिल्कुल भी मैडम फैंग और बिग कंपनी की मालकिन मालकिन की तरह नहीं हो, तुम बहुत ही एरोगेंट हो और तुम्हें अपना क्राइम एक्सेप्ट करना चाहिए और तुम्हें जो है अच्छी खासी लंबी सज़ा होगी और तुम्हें प्रिजन में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो जो ये बूढ़ी औरत है वो बोलती है कि अच्छा आ, मैं भी देखती हूँ कैसे तुम मुझे बुली कर सकती हो, मेरा जब बेटा आएगा तो मैं उसको बोलूँगी कि वो तुमको यहाँ से निकाल दे करके। और तभी वार्डन बोलती है कि क्या क्या बोलोगी कि हमको भी मार दे करके। बोलती है कि मैंने सुना है कि तुम एक मर्डरर हो, तुमको लगता है कि तुम रिच हो तो तुम यहाँ से बच पाओगी और तुम्हारा लाइफ अच्छा होगा क्या? और हम लोग जो हैं एक लो बेस सोसाइटी में रहते हैं, यदि तुम्हारा जो बेटा है सेंट भी होगा तो भी वो तुम्हें यहाँ से बाहर नहीं निकाल पाएगा, तुम अपना सारा लाइफ जो हो जेल में ही बिताने वाली हो। वार्डन ऐसा कह देती है इस बुढ़ी को।